दुनिया की सबसे जो बुरी जगह है मेरी नज़रों में, वो जेल ही है।
जी।
जेल से बुरी जगह दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती है। मेरा एक फ्रेंड था बहुत अच्छा, ट्रेनिंग भी हमने साथ में करी, मोबाइल फ़ोन वगैरह नहीं थे, तो वो रात के टाइम कैंप को क्रॉस करके बाहर चला गया फ़ोन करने। तो उसको मिलिटेंट ने उठाया और उसकी बॉडी में अट्ठारह नट बोल्ट डाले ड्रिल मशीन से छेद करके, मतलब अट्ठारह नट बोल्ट, मतलब दोनों पैरों को जोड़ा एक साथ और ड्रिल मशीन से छेद किया, फिर नट डाल के कसे, तो ऐसे उसकी पूरी बॉडी में अट्ठारह नट बोल्ट डाले।
अट्ठारह नट bolt.
यूथ को ये समझ में आना चाहिए कि शॉर्टकट कुछ भी नहीं है लाइफ में। जो सक्सेस जितनी जल्दी आती है ना, उतनी जल्दी गायब भी हो जाती है। जो रातों रात सक्सेस हुए हैं, आप उनकी हिस्ट्री जाकर देख लो, दो तीन साल के अंदर वो आपको मिलेंगे भी नहीं। हुक होता है हुक, आपको हुक यहाँ टांग के ऊपर स्केच करेंगे तो आपकी आपकी चीखें जाएंगे एक एक किलोमीटर दूर तक।
Oh no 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 no.
दोनों हुक को यहाँ बोन में फंसाएंगे और ऊपर को उठाएंगे आपको।
Hello everyone, नमस्ते, welcome back to another episode of the Raavya Sarda podcast. आज हमारे साथ जो शख्स जुड़ने वाले हैं वो कोई मामूली इंसान नहीं है। नाम लक्ष्मण सिंह बिष्ट, lucky Bisht या फिर एजेंट लीमा। नाम से ज़्यादा इनके काम हैं। इन्होंने army में काम किया हुआ है, nsg commando रह चुके हैं, स्पेशल फोर्सेस में काम किया हुआ है, सीक्रेट सर्विसेज में भी काम किया हुआ है एज अ सीक्रेट एजेंट। लेकिन इसके अलावा इन्होंने बॉलीवुड में भी अपनी पहचान बनाई है। दस से ज़्यादा वेब सीरीज और फिल्मों के लिए ये ऑथर राइटर रह चुके हैं। इनकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा मिस्ट्री है, he is a mystery man. लेकिन लोगों का कहना है, उत्तराखंड पुलिस का कहना है कि इन्होंने दो बड़े क्रिमिनल्स को एक गोली से मार गिराया। इस crime के लिए, इस crime के लिए शायद जो उन्होंने किया भी नहीं है उसके लिए उन्हें सज़ा भी हुई, चार साल की जेल हुई, चार साल की सज़ा उन्हें काटनी पड़ी। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि बिना किसी प्रूफ के इन्हें पकड़ा गया, कोई प्रूफ नहीं था, इसलिए कोर्ट ने भी इन्हें बरी कर दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि चार साल में इन्हें ग्यारह जेल में ट्रांसफ़र किया गया और चार जजेस को भी बदला गया। अब इनकी इतनी मिस्टीरियस लाइफ के बारे में जानने के लिए हमें lucky Bisht से बात तो करनी पड़ेगी। So please welcome none other than Lucky Bisht. Lucky ji नमस्ते, welcome to the show.
नमस्ते, thank you.
Lucky ji एक बात बताइए, काफ़ी आपके बारे में हमने सुना है, you have been into many services, जैसे हमने अभी बात करी, आप army में थे, आप special services में थे as an NSG commando also, into secret services. अब आप राइटिंग में हैं, आपने कई सारी you know web series के लिए लिखा है, आप movies के लिए भी लिखा है आपने। If I may ask, अगर मैं कहूँ कि टाइम मशीन अगर हम देखें और मैं आपको पीछे ले जाऊँ, तो ऐसा कौन सा प्रोफेशन है जिससे आप you know फिर से जुड़ना चाहेंगे, या आपको लगता है कि no this is the profession that I would like to do it again?
हम्म, अगर मुझे लगता है कि अगर मुझे फिर से एक बारी कुछ करने का मौका मिले या इन फ्यूचर में मैं चाहूँ तो मैं दोबारा अपनी गवर्नमेंट के लिए ही काम करूँगा, ठीक है।
जी। जी।
क्योंकि 2019 से पहले जब भी मैं मतलब अब गवर्नमेंट के लिए काम करता था, मुझे पता ही नहीं था कि मतलब हिंदुस्तान में धर्म भी हैं करके, है ना, कि मतलब हिंदू मुस्लिम ये धर्म भी होते हैं करके।
जी। हम्म।
जब से मतलब मैंने ज्वाइन किया 2003 लास्ट में और 19 तक, मैं जिनके साथ भी रहा मुझे पता ही नहीं वो कौन से कास्ट के थे, किस चीज़ के थे। लेकिन जब 2019 में मैं आया, मतलब जब सिविल के अंदर आया, तब मुझे पता चला कि मतलब कि हमारे देश मतलब बाहर की चीज़ें छोड़ो, खुद ही अंदर डिवाइड है, है ना।
जी, जी, जी।
तो मतलब यहाँ कि आप कैसे आगे बढ़ोगे, मतलब आप मतलब आप अपनी कंट्री को कैसे आगे लेके जाओगे, पहले आप इन्हीं चीज़ों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, है ना।
हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए या जिस एजेंसी के लिए मैं काम करता था, वहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ ये था मतलब कि हमने कभी धर्म को ही नहीं माना मैम।
हम्म।
हमारे लिए जो गलत है वो गलत है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, है ना। मतलब एक गलत आदमी की कहते हैं कि कोई भी मतलब धर्म नहीं होती, कोई जात नहीं होती है, जो गलत है वो गलत ही है।
जी। तो मतलब गलत मतलब आप किस किस अ, आप अ, गलत को किस विषय से जोड़ना चाहेंगे यहाँ पर, जब आप कह रहे हैं कि ये पता ही नहीं था कि कौन हिंदू कौन मुस्लिम जब आप सर्विसेज में थे?
मैम देखो, गलत तो हर आदमी अपने लेवल पर गलत है।
हम्म।
एक अगर आप एक आम इंसान को लो जिसको लगता है कि मैं लाइफ में मैंने कुछ गलत नहीं किया, वो भी टैक्स नहीं दे रहा है गवर्नमेंट को, बस वो उतना ही कर पा रहा है, उसके हाथ में उससे ज्यादा नहीं है।
जी। कहीं। जी। जी।
उसको लगता है कि यार वो भी उतना ही गुनहगार है जितना गुनहगार एक बड़ा क्रिमिनल है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
आप जिस देश के अंदर रह रहे हैं, आप उस देश में टैक्स की चोरी कर रहे हैं, फिर आप उस देश से भी ये चाहते हैं कि यार वो आपके लिए करे, ये गवर्नमेंट आपके लिए नहीं कर पा रही है, है ना। आप प्रॉपर उस गवर्नमेंट के ही मतलब दिल से आप अपने देश के साथ नहीं है।
जी।
एक नॉर्मल आम आदमी से बता रहा हूँ, इससे ऊपर फिर crime, फिर नक्सलाइट, फिर टेररिस्ट, हर आदमी अपने लेवल पर गलत कर रहा है मैम ना।
हम्म, करेक्ट है, मैं समझ रही हूँ आप क्या कहना चाह रहे हैं।
हम्म।
सो टाइम मशीन से जुड़ा एक और सवाल मैं आपसे पूछती हूँ कि आपने अपने जीवन में अ, कभी कोई गलती की है, या जैसे आप कह रहे हैं कि जो गलत है वो गलत है, कभी कोई भी ऐसे गलती से गलती हो गई आपसे? क्योंकि जब आप एज एन एजेंट भी काम करते थे, होता है ना कई बार कि ऊपर से ऑर्डर्स आ जाते हैं, आपको नहीं पता आपने ये गलत काम किया, फिर आपको उस चीज़ का आज पछतावा है। टाइम मशीन अगर मैं बात करूं, अगर आपको मैं कहूं कि पीछे जाना है और देखना है, तो आपको ऐसे किसी गलती का पछतावा है या कि ये मुझसे गलत हुआ?
नहीं नहीं बिल्कुल मैम, देखो क्योंकि मैं भी इंसान ही हूँ, है ना, तो गलती तो मैं भी करूँगा।
जी।
तो एक बार मैं जब जेल में था और कंटिन्यू जेल ट्रांसफ़र हो रहे थे बहुत जगह और बार बार परेशानी कि मतलब इस जेल से दूसरी जेल, उस जेल से दूसरी जेल और वहाँ भी एक सिंगल सेल में आपको रहना पड़ रहा है।
जी।
मतलब दुनिया की सबसे बुरी जगह और उस बुरी जगह में भी आपको आदमी देखने को नहीं मिलेगा, आप एक सिंगल अंधेरे सेल में रहोगे। तो मैं भी परेशान हो गया खुद से ही, यार मैंने कहा यार ये क्या कर दिया, मतलब मैं अपने बैक को याद कर रहा हूँ, अपने पीछे को याद कर रहा हूँ, तो मुझे लग रहा है यार कि जब से मैंने होश संभाला तब से तो मैं वही कर रहा हूँ यार जो मुझे ऑर्डर्स मिले हैं।
हम्म। जी।
मेरे फादर ने भी army को सर्व किया, मेरे ग्रैंड फादर ने भी army को सर्व किया, तो हमारी ऑल ओवर फैमिली में तो कभी ने कुछ बुरा ही नहीं किया, तो मुझे किस चीज़ की पनिशमेंट मिल रही है?
दादा ने भी, जी। जी। हम्म।
तो मुझे खुद से हुआ तो मुझे एकदम से याद आया कि यार मुझे मतलब शायद उस टाइम दो ढाई साल हो गए थे जेल के अंदर ही, तो मुझे याद आता है कि यार एक बार ही क्या हुआ, मैं किसी जगह पर था, मैं उस देश का तो नाम नहीं बता पाऊंगा, तो मेरे एक इन्फॉर्मर ने मुझे एक इन्फॉर्मेशन दी कि एक बंदा आ रखा है और वो एक फलाने जगह पर आया है कुछ सामान वगैरह लेने के लिए।
हम्म।
तो उसी टाइम मैंने जो भी वहाँ पर डिफेंस के लोग थे या जो स्पेशल फोर्स के लोग थे, तो मैंने अपनी इन्फॉर्मेशन उनके साथ शेयर करी और मैंने कहा अर्जेंट अभी निकलना है करके। तो एक ऐसा ऐसा है जिसको हम कई टाइम से ढूंढ रहे थे, बहुत टाइम से जिसको स्पेशल फोर्सेज या army ढूंढ रही थी। हम लोग उस जगह पर पहुंचे और जो भी मेरे सोर्स ने मुझे जो बताया था मैंने उसके कहने से उसको उठा लिया।
अच्छा।
तो उठाने के बाद हम उसको लेकर आए, तो लेकर आने के बाद टॉर्चर किया उसको, और टॉर्चर करने के बाद कुछ टाइम के बाद ही पता चल गया कि यार ये इनोसेंट है करके।
ये इनोसेंट है।
लेकिन उसको इतना टॉर्चर कर चुके थे, तो उसके बाद मैंने अपने सीनियर को बोला कि यार मतलब सर गलती हो गई करके, ये गलती मुझसे हुई है, हमने गलत को उठा लिया करके।
हम्म। जी।
अब लेकिन हम जिस देश में थे वहाँ पर ह्यूमन राइट्स कमीशन बहुत तगड़ा था, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, है ना।
जी।
तो मेरे इसको इतना टॉर्चर कर चुके थे, लेकिन अब क्या बोले कि सीनियर्स को मैंने बोला कि गलती मेरी है करके, लेकिन गलती क्या है, आप एक इनोसेंट आदमी को नहीं उठा सकते एक ह्यूमन राइट्स कमीशन के तहत।
जी।
तो जो भी मेरे सीनियर्स ने ऑर्डर्स दिए है ना, मुझ मैंने फॉलो करे।
वो आपने फॉलो किए।
और मुझे आज भी ये लगता है कि यार अगर मैं उस टाइम थोड़ा सा स्ट्रांग खड़ा रहता ना तो एक आदमी को बचा सकता था।
हम्म।
मतलब मैं उस टाइम थोड़ा सा हिम्मत करता और मैं बोलता सर मुझे ये नहीं करना।
जी, जी।
मैं नया नया था, विद इन दो तीन साल जॉब हुई थी, तो मेरे बहुत बड़े seniors Orders.
हम्म। हम्म। And you had to follow the orders.
लेकिन तब मुझे जेल के अंदर लगा कि भाई जो मैं ये चार साल की जो मैं सजा काट रहा हूँ ना, ये मैं सजा इस चीज के लिए नहीं काट रहा हूँ, ये मैं सजा उस चीज के लिए काट रहा हूँ जो गलती मुझसे हुई है लाइफ के अंदर।
जी।
तो मैंने फिर क्वेश्चन किया ईश्वर से कि यार भगवान जो मैं जो मैंने किया आज तक वो मैंने सही किया या मैं सही कर रहा हूँ। तो फिर ऊपर मेरे दिल से एक आवाज़ आती है, ऊपर वाला बोलता है यार तुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है भाई, तेरी तकदीर मैंने ही लिखी है करके, है ना, तो जो भी कर रहा है वो मैं ही करा रहा हूँ करके।
हम्म। को लगता है मतलब, अ, जब आपने बात की कि अ, जेल में एक अंधेरी कोठरी में आप थे, तो ऐसे बहुत सेल्फ एनालाइजेशन काफ़ी किया होगा आपने उस वक्त, है ना?
हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल।
पर कहीं ना कहीं सिस्टम से भी गलती हुई है, आपको उस बात की सज़ा मिली जो आपने की ही नहीं।
मैम देखो देखो एक्चुअली क्या है, सिस्टम में जो भी काम कर रहे हैं, हर आदमी बुरा नहीं है और हर आदमी अच्छा भी नहीं है।
हम्म।
आप दुनिया का कोई भी डिपार्टमेंट हो, इस दुनिया के अंदर हंड्रेड में से हंड्रेड तो सही नहीं है, लेकिन हंड्रेड में से ऐसा भी नहीं है कि सबके सब गलत है।
जी।
कुछ ना कुछ अच्छा है तभी दुनिया चल रही है, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट में हो, चाहे जेल हो, चाहे पुलिस प्रशासन हो, सौ में से बहुत सारे लोग बुरे हैं, आज भी बुरे हैं, और कुछ लोग अच्छे भी हैं जिनकी वजह से सिस्टम चल रहा है।
जी। हम्म। जी।
मतलब हमारा सिस्टम बुरा नहीं है, लेकिन जो सिस्टम के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनमें से बहुत सारे लोग गलत हैं।
हम्म।
तो चाहे जिन्होंने मुझे उठाया या उस टाइम जो भी गवर्नमेंट थी, तो देखो पुलिस है या वो वही फॉलो कर रही है जो उनको ऊपर से ऑर्डर्स मिल रहे हैं, है ना?
करेक्ट है, लेकिन 4 साल की आपको सजा हुई जिसमें से आपको 11 बार ट्रांसफर किया गया अलग-अलग जेल में और 4 जजेस भी बदले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है ना इसके अंदर।
नहीं नहीं, तो लेकिन लास्ट में मैं बाहर तो आया ना, आज आपके सामने हुई है ना।
आप बाहर आए, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मतलब लास्ट में सच तो सच ही होगा, आप उसको बदल नहीं सकते।
जी, जी।
आप ये देखिए ना कि मतलब ईश्वर भगवान तो स्वयं भगवान राम तो राम ही थे ना, तो उनको भी तो मैम चौदह साल तक जंगल में रहना पड़ा, जिनको सब कुछ पता था।
जी। जी।
फेस तो उन्होंने भी किया ना, हम तो फिर आम इंसान है, ये आज भी कर रहे हैं और फ्यूचर में भी करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम बोलेंगे कि अभी खत्म हो जाएगा, हो सकता है आगे भी हो, लेकिन हमारा मतलब मेरा फर्ज है कि भाई मैं खड़ा रहूं करके यार, मैंने जो डिसीजन लिया है मैं उस डिसीजन पर रहूं, मैं ना झुकूं, क्योंकि मुझे पता है कि जो मैं कर रहा हूं वो सही है, है ना।
जी। हम्म। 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 जी।
अगर मैं सही के साथ खड़ा रह रहा हूं तो कभी ना कभी तो वो सामने आएगा, वो देर लग सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि दुनिया में कोई ये नहीं बोलेगा कि सही चीज सामने नहीं आएगी, वो आएगी डेफिनेटली।
पर क्या आपको लगता है आपको कहीं ना कहीं फंसाया गया जब ये इंसिडेंट हुआ था और आपको पकड़ लिया गया? मतलब हुआ क्या था इस इंसिडेंट में जहाँ पर हम, अ, ये जो क्रिमिनल्स है राजू प-, पर गए और अमित आर्या की हम जब बात करते हैं, आप कैसे उलझ गए इस केस में?
नहीं एक्चुअली देखिए, एक्चुअली जो भी वहाँ पर एक हादसा हुआ था, जो भी इंसिडेंट हुआ था, जो डबल murder हुए थे, तो उस टाइम मैं जस्ट लीव गया हुआ था, फिफ्टीन डेज की कैजुअल लीव गया हुआ था।
जी, जी।
उस टाइम मैं श्री एल के आडवाणी का पर्सनल सिक्योरिटी ऑफिसर था, तो एक इमरजेंसी लीव में गया और कुछ एक लोग क्या एक्चुअली जो भी इंसिडेंट हुआ तो उस टाइम नए नए एसएसपी आ रखे थे वहाँ पर, जस्ट उन्होंने पोस्टिंग ले रखी थी, दो दिन भी नहीं हुए थे उनको पोस्टिंग लिए हुए, ठीक है। अगर कोई भी देखो, कोई भी कोई भी पुलिस ऑफिसर जिस एरिया में आता है वो वो हमेशा ये चाहता है कि यार उसके एरिया में शांति बनी रहे।
हम्म।
कभी कोई पुलिस ऑफिसर ये नहीं चाहेगा कि उसके एरिया के अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो, और जस्ट अभी नई नई पोस्ट आ रखी है एक और पूरा स्टेट ही हिल गया करके, है ना।
करेक्ट। हम्म।
तो क्या होता है कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी एक्शन करो। पुलिस फोर्स भी चाहती है कि हम जितनी जल्दी केस को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, रफा दफा कर लेंगे, और उतनी जल्दी क्या हो जाएगा, हमारा नाम होगा, चीज़ें होगा।
रफा दफा करो ये केस। जी।
तो जैसा हम सोचते हैं वैसा होता नहीं है।
हम्म।
यार अगर आप 24 घंटे के अंदर केस को सॉल्व कर सकते हो तो आपके पास तो इतनी बड़ी इंटेलिजेंस थी ना, आपको क्यों नहीं पता चला कि दो आदमी मरने वाले हैं करके?
हम्म, हम्म।
आप ये दावा करते हो कि मैं 24 घंटे में मैंने केस खोल खोल लिया, तो उनको मारने की जो भी प्लानिंग रही होगी वो प्लानिंग महीना भर, दो महीना, तीन महीना कुछ तो रहा होगा।
करेक्ट। करेक्ट।
सडनली तो किसी ने मारा नहीं होगा ना।
हम्म।
तो एक तरफ आप कहते हैं कि आपने केस को सॉल्व कर दिया, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि आपकी पूरी इंटेलिजेंस फेलियर है करके, जो भी आपकी लोकल इंटेलिजेंस यूनिट है वो फेलियर है।
हम्म।
आपको क्यों नहीं पता चला कि कोई इंसिडेंट ऐसा होने वाला है करके?
ट्रू।
या तो अब आप सही हो या पहले आप गलत थे।
या तो पहले अगर जी। लेकिन वो जो, अ, ये जो इंसिडेंट हुआ सिर्फ एक हॉलिस्टर के बेसिस पे आपको पकड़ा गया और इस बेसिस पे कि ये किसी ट्रेंड व्यक्ति ने ही किया है, क्योंकि एक गोली से दो लोगों को मारा गया था।
एक्चुअली क्या हुआ, पुलिस या मतलब जो भी उनको बोले, जो भी उनकी जांच पर उनको ये लगा कि एक तो बहुत बड़े क्रिमिनल, कोई इनको टच भी नहीं करेगा, जिनके ऊपर बड़े पॉलिटिशियंस का हाथ, उनके ऊपर कई केसेस चल रहे हैं, तो जो उनको टच करेगा वो भी उसी टाइप का एक आदमी होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
पहली चीज़ तो उनको ये लगा। दूसरा क्या है कि मारने वाले ने, जिसने भी मारा एक सिंगल शॉट ही मारा है, वो कंफर्म ही किलर, मतलब ऐसा नहीं है कि उसने कि 10-12 गोलियां मारी हैं, चीज़ें करी हैं, ऐसा भी कंफर्म नहीं है।
जी।
जिसने मारा श्योर मारा है, उसको यकीन है कि मर गया करके एक ही बारी में, ठीक है।
हम्म।
तो ये कौन हो सकता है? तीसरा कि यार मेरे पास भी चलो पिस्टल है अपना खुद का, मेरे पास भी वेपन है जो गवर्नमेंट ने मुझे इशू करे गए हैं।
करेक्ट। हम्म।
तो उसी टाइम इंटेलिजेंस को हमेशा क्या रहता है, जब भी मैं आता हूँ तो मेरी रिपोर्ट्स भी रहती है कि Lucky Bisht आया हुआ है करके, ठीक है।
जी।
तो सडनली क्या है, ऑलरेडी मेरे पास एक पिस्टल, मरने वाले को सिंगल शॉट में ही मारा, ठीक है।
हम्म। हम्म।
बड़े लोग इनको टच, इनको वही आदमी टच करेगा जो नहीं डरेगा किसी से भी। तो ये सारे उनको एक इंसिडेंट लगे और वो जोड़ते गए और क्लू जोड़ते गए, तो उन्हें लगा कि यार यही हो सकता है करके, जो बिल्कुल बिल्कुल, तो यही हो सकता है।
उनको वो और वो जोड़ते गए डॉट्स को। Lucky Bisht है जो छुट्टी पे गया है अभी। हम्म। जी, जी, जी। अब, अ, लकी जी देखिए, गलती तो हुई है जिसकी वजह से, अ, आपको जेल में भी रहना पड़ा।
हम्म।
एक एक्सपीरियंस जो है आपने वहाँ पर भी गेन किया है कहीं ना कहीं। आपने जेल की ज़िंदगी को बहुत करीब से देखा है, बहुत करीब से। तो ये जेल के ऊपर तो हम पूरी एक पॉडकास्ट करेंगे बाद में, और आई होप ऑडियंस कमेंट्स में हमें लिख के बताएं they, if they want to see a podcast with Lucky Bisht on jail economy. आप मुझे बता सकते हैं कि जेल में आपको किस तरीके की परेशानियों, अ, झेलनी पड़ी, किस तरीके की परेशानी? एक तो आपने जैसे बताया कि कोठरी में थे, अ, वो जेल पूरा अंधेरा और एक सेल में थे आप, और कुछ बता सकते हैं?
हम्म। जो मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई जेल में, चलो मैं अंधेरी कोठरी में हूँ तो ठीक है, कंटिन्यू जेल ट्रांसफ़र, वो मेरे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कि क्या है, दुनिया की सबसे जो बुरी जगह है मेरी नज़रों में वो जेल ही है।
हम्म। जी। जी।
जेल से बुरी जगह दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती है। एक तो मैं जेल के अंदर, जेल में वो भी सिंगल सेल में, मैं वहाँ एडजस्ट होने की कोशिश करता हूँ, मतलब अभी आप सपोज़ करो मैं अपने घर भी गया हूँ, तो मुझे अपने, हम अपने घर जाते हैं या हम किसी दूसरे होटल में भी जाते हैं तो हमें बिस्तर पर भी टाइम लगता है नींद आने में, है ना, क्योंकि हम एकदम से एडजस्ट नहीं हो पाते हैं।
हम्म। हम्म। करेक्ट, करेक्ट। हम्म।
अब हम, मैं किसी जेल के अंदर गया, वहाँ मुझे एडजस्ट होने में यार 10-15 दिन लगे। लोग तो एक तो मेरे पास आ नहीं रहे हैं डर के मारे, पता नहीं लोगों को क्या वहाँ के मतलब प्रशासन ने क्या बोल रखा है करके, मतलब जो आदमी मुझसे बात करेगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम उस आदमी को है, उसको अलग से टॉर्चर, है ना।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मतलब जिसने मुझसे बात कर ली, क्योंकि जेल के अंदर क्या है, सिस्टम है जेल का, जेल का क्या है, जेल का जो जेलर या सुप्रिटेंडेंट है ना, उसको जेल चलानी है।
जिसने आपसे बात की। हम्म।
एक एग्जाम्पल के लिए क्या होता है कि अगर बाहर दो क्रिमिनल भी आ जाते हैं या दो एंटी एलिमेंट्स, दो टेररिस्ट आ जाते हैं, तो आपका डिस्ट्रिक्ट स्टेट सेफ नहीं है जब तक वो लोग अंदर नहीं जाएं, है ना, क्योंकि उनको जेल के अंदर डालना बहुत जरूरी है, तभी आपका सिस्टम मतलब लोग आराम से रह सकते हैं, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म।
अब एक ही जेल के अंदर जहां दो दो तीन तीन हजार लोग रह रहे हैं और सारे ही क्रिमिनल है ना, कितनों ने murder किया, कितनों ने ब्लास्ट किया, कितने टेररिस्ट हैं, बट एक आदमी को उनको कंट्रोल भी करना है, क्योंकि एक आदमी जो बैठा हुआ है, जो चाहे वहाँ का जेल सुप्रिटेंडेंट है या जेलर है या उनके ऊपर है, उनको सबको लेकर चलना है, क्योंकि जेल को क-, मतलब जेल के अंदर भी उनको डिसिप्लिन चाहिए, नहीं तो जेल में तो हर रोज murder हो जाए, वहाँ तो सभी लोग ही, सभी अब सभी क्रिमिनल हैं और सबको उम्र कैद की सजा, कईयों को तो हजारों लोगों को तो, अब वो कहेंगे भाई हमारे को और कहाँ डालोगे करके तुम, मतलब हम तो पहले से उम्र कैद की सजा काट रहे हैं ना, कई तो फांसी, कईयों को तो फांसी की सजा है, वो कहेंगे सजा क्या कर लोगे, नहीं तो वो तो हर रोज ही एक दूसरे की हत्याएं करें।
करेक्ट। हम्म। जी। करेक्ट, सारे ही क्रिमिनल है। हम्म। हम्म।
तो उसको भी जेल को कंट्रोल करना पड़ता है, जेल प्रशासन को। तो उसमें क्या होता है, जेल के अंदर भी सिस्टम क्या है जी, जो भी लोग जेल के अंदर सपोज करो 1000 लोग हैं, तो नाइन, मैं कहता हूँ 900 लोग जेल स्टाफ के लिए ही काम करते हैं एज ए इन्फॉर्मर।
अच्छा।
उनका काम है कि मतलब कि अगर मैं अपने सेल में सो रहा हूँ, अगर मैं रात को दो बारी भी उठा हूँ, तो सुबह इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जेलर को जाएगी कि Lucky Bisht दो बारी उठा था, हमने दूर से देखा।
ओ।
अब वो दो बारी क्यों उठा नहीं पता। अब मतलब सिर्फ उठते हुए उन्होंने मुझे देखा, मतलब रात को जेल प्रशासन तो अलग बात, लेकिन कम से कम 100-200 कैदियों की दूर से मेरे ऊपर नजर होगी, उनकी यही नजर होगी कि मैं रात को करके आ रहा हूँ करके, ठीक है।
हम्म।
हर पल की इंफॉर्मेशन देना कि मैं क्या, मतलब मैं अपने लिए उठाऊं तो उनके दिमाग में यार ये उठ के कोई प्लानिंग तो नहीं कर रहा।
ओके। हम्म।
जेल के अंदर मैंने क्या किया यार, मुझे लगा कि यार देखो मेरी आदत है एक्सरसाइज करने की, ठीक है, मेरी आदत एक्सरसाइज करने की हमेशा ही रही है, मैं मतलब रूटीन मेरी हैबिट है सुबह एक्सरसाइज शाम को गेम।
जी।
अब यार मैं जेल में उठ रहा हूँ तो, अ, मैं अपने ही सेल के अंदर चक्कर लगा रहा हूँ, 400-500 चक्कर लगा रहा हूँ, छोटा सा सेल है। अब उनको लग रहा है यार एक्सरसाइज क्यों कर रहा है, कहीं जेल से भागने की उसमें तो नहीं है, अरे मेरा रूटीन है ना यार, है ना, तो उसमें भी दिक्कत। और मैं कहीं भी जेल में, जिस जेल में भी हूँ, चलो वहाँ मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझसे मिलने आना चाहते हैं, उनको पता चलता है यार चलो मिलने के लिए जाते हैं करके, वो मुझसे वहाँ मिलने के लिए आते हैं, उससे पहले मुझे दूसरी जेल में शिफ्ट कर दिया जाता है, है ना।
हम्म। तो ये पहले इन्फॉर्मेशन उनको मिल जाती थी कि कोई मिलने आने वाला है, इसीलिए ट्रांसफ़र कर दिया जाता था?
नहीं नहीं नहीं, जैसे सपोज करो कि मेरे घर से जेल 100 किलोमीटर दूरी पर है, तो यार दोस्त कहते हैं यार कि ठीक है चलो प्रोग्राम कर लेते हैं, 100 किलोमीटर दूर है तो एक बार मिल लेते हैं जाके, ठीक है।
हुँ। मिल लेते हैं।
तब तक न्यूज़ में आ जाता है कि यार Lucky Bisht को दूसरी जेल ट्रांसफर कर दिया, वो 300 किलोमीटर दूर है। अब वो कहाँ आएंगे मिलने, उनका प्रोग्राम था 100 किलोमीटर दूर आने का करके, वो मुझसे मिलने भी नहीं आ पा रहे हैं।
जी।
और कभी कभी क्या है, कुछ जेल में कुछ मुझसे मिलने आ रहे हैं तो मुझे नहीं बताएंगे वो मिलने आ रहे हैं या नहीं आ रहा, जेल प्रशासन मुझे कभी नहीं बताएगा मिलने आ रहा है, और रैंडमली थोड़ी देर वेट करेगा और उनको झूठ बोल देगा कि यार वो तुमसे मिलना नहीं चाहता, मुझे नहीं पता कि जेल में मुझसे कोई मिलने आया करके।
हुँ।
वो दो दोस्त मुझसे और गुस्सा हो गए अच्छे से, बोले यार एक तो हम 300 किलोमीटर मिलने आए, साला हमसे मिल भी नहीं रहा है करके।
जी।
उनको पता ही नहीं यार, मैं तो मिल, मुझे तो पता ही नहीं है ये बात कि मैं तुमसे मिलना चाह रहा हूँ या नहीं मिलना चाह रहा हूँ।
जी। हुँ।
तो जेल
पर ऐसा ऐसा क्यों किया करते थे ऐसे? वाज़ there a reason और इन जो दूसरे कैदी थे, इन लोगों के दिमाग में ऐसा क्या डर पैदा कर दिया था आपके बारे में?
कि मतलब जो मुझसे मिलने आ रहे हैं, पहले तो क्या है कि जेलर को ही पता ही नहीं है कौन है करके।
हुँ।
यार अच्छा जरूरी नहीं यार हर एजेंट ही मुझसे मिलने आएगा यार, आम लोग भी मुझसे मिलने आएंगे, ठीक है।
करेक्ट।
अब उनको ये लगता है कि यार ये कहीं कोई नेटवर्क ना बना रहा हो जो इससे मिलने के लिए आ रहे हैं, कोई वो शूटर तो नहीं है, कुछ तो नहीं है, कोई जेल में कोई प्रोग्राम तो नहीं है, मतलब जेल के अंदर ऐसा कुछ होने वाला तो नहीं है करके।
हुँ। जी।
तो जेलर को हमेशा ये डर, और जेलर भी कभी नहीं चाहता कि उसकी जेल में भी कोई इंसिडेंट हो करके। हर जेलर भी ये चाहता है कि यार उसकी जेल में हर आदमी सेफ रहे करके, ठीक है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, अगर एक जेलर भी मुझे अपनी जेल से अगर दूसरी जेल भेजता था तो भी वो दिल में पत्थर रख के भेजता था वो, क्योंकि जहाँ वो 3000 आदमी को कंट्रोल कर रहा है उसको भी जवाब देना पड़ता है, ठीक है, मिनिस्ट्री को कि यार मैं इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ, उसको मैं भेज रहा हूँ, है ना।
जी।
तो जितनी मुझे प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम उसको भी उतनी थी मुझे अपनी जेल से भेजने का, लेकिन वो अपनी जेल में रख के मुझे रिस्क नहीं लेना चाहता था।
हुँ। जी, मैं समझ गई। लेकिन अ, ज जब मैं आपसे ये पूछती हूँ कि किस तरीके का डर दूसरे लोगों के दिमाग में बिठाया गया था आपके मन में, आपको कभी पता चला कि
हाँ, मतलब एक एग्जाम्पल के लिए, एक दिन क्या हुआ, एक इंसिडेंट है छोटा सा कि मैं थोड़ी देर के लिए बाहर की तरफ आया, वहाँ नए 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 कैदी और आए।
हाँ।
मतलब जिस सेल में मैं रहता था वहाँ सेकेंडरी सेल क्या था कि नए नए कैदी भी वहाँ पर रुकते थे दूसरे सेल में।
जी।
तो मैं टाइम पास करने के लिए क्या कर रहा था, मैंने एक बेड शीट के ऊपर ही लूडो बनाया हुआ था और मैं लूडो ही खेल रहा था, अकेला ही खेल रहा था मैं, और खुद ही बेड शीट के ऊपर बना रखा था मैंने, और मेरे साथ कोई खेलता भी नहीं था, कभी नहीं खेलता था कोई मेरे साथ।
लूडो, अच्छा। जी।
तो एक नया नया लड़का आया, तो उसने कहा भाई मैं भी खेल लूँ। मैंने कहा खेल ले यार भाई तू भी। अब मैं देखा वो भी बेचारा खेलने लग गया मेरे साथ लूडो। इतनी देर में किसी ने मुखबरी कर दी, उसकी मुखबरी कर दी जेलर तक।
हुँ।
तो 5 मिनट में ही 2-4 लोग आए और उसको बोला भाई तुम्हें बुला रहे हैं करके। उसने कहा यार भाई, बोला लक्की भाई रुको, यहीं से स्टार्ट करेंगे, बेमानी मत करना। मैंने कहा ठीक है यार भाई, मैं वेट कर रहा हूँ।
हुँ।
तो थोड़ी देर के बाद देखता हूँ बाहर जाके कुछ चिल्लाने की आवाज़ आ रही है जोर जोर से, तो उसको कम से कम 50-60 लठ मारे बाहर, है ना, कि भाई तू किसके साथ लूडो खेल रहा है करके, है ना।
हाँ। अरे बाप रे! हाँ।
उसको पहले तो ये समझ में ही नहीं आ रहा मुझे मारा क्यों करके।
मतलब उसको लट से मारे, पचास साठ लट मारे उसको।
जी, जी।
अब उसको उसको पता नहीं चला उसको मारा क्यों।
हुँ।
तो जब वो रोते रोते अंदर की तरफ आ रहा था तो किसी ने बोल दिया भाई कि तुझे इसलिए मारा है क्योंकि तू उसके साथ लूडो खेल रहा था करके। अब वो चिल्लाते हुए आ रहा है, बोला मैं अकेले लूडो थोड़ा ना खेल रहा था, मेरे साथ तो कोई और भी खेल रहा था करके। तो ये था कि अब लोगों को एक छोटा सा मैसेज कि आप इसके साथ बैठोगे, बात करोगे, आपका यही हश्र होगा।
हुँ। हुँ। बहुत गलत मैसेज था ये।
हाँ, तो मैसेज गलत ही था बिल्कुल।
तो फिर तो आपको ऐसे लोनलीनेस वगैरह काफ़ी हुआ होगा वहाँ पर क्योंकि कोई था ही नहीं आपके पास आने वाला भी।
बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली
तो ये 4 साल फिर कैसे बीते आपके?
अपना मुश्किल है, लेकिन मेरे माइंड में सिर्फ एक ही चीज़ था इन चार सालों के अंदर कि मुझे बाहर निकलना है बस, सिर्फ मुझे बाहर निकलना है, मुझे इस सेल से बाहर निकलना है और अपने आप को इनोसेंट प्रूफ करना है।
मुश्किल? हुँ। हुँ, बट बहुत दिन लंबा हो जाता है।
बिल्कुल।
अ, कभी मेडिटेशन वगैरह कुछ किया है आपने वहाँ पर?
जरूरत ही नहीं पड़ी, कभी जरूरत ही नहीं पड़ी।
नहीं।
मतलब नहीं, मतलब मैंने आपको बोला ना कि मैं लाइफ के अंदर में कभी भी मैंने कोई वर्क किया है, कुछ भी किया है मैंने, मैंने सेकेंडरी चीज़ पर कभी सोचा ही नहीं है।
जी।
मेरा हमेशा प्राइमरी टास्क रहता है। जब मैं एजेंसी के लिए काम करता था तो मुझे सिर्फ मेरा प्राइमरी टास्क दिखा है कि मुझे करना क्या है करके, या army के लिए भी काम किया, nsg, मुझे सिर्फ प्राइमरी टास्क।
जी। हुँ।
तो जेल में भी मेरा प्राइमरी एक ही टास्क था कि मुझे यहाँ से बाहर निकलना है करके।
हुँ। हुँ।
तो इस चीज़ के लिए मैंने अपनी चार्जशीट को, जो भी मेरे खिलाफ मतलब पुलिस ने जो भी चार्जशीट कोर्ट में पुटअप करी थी, मैंने हज़ार टाइम से ज़्यादा पढ़ा होगा उसको और हज़ार गलतियां निकाली हैं उसमें।
जी।
मतलब कि मैंने ही मतलब अपने लॉयर से डिस्कस किया कि सर आप इस पॉइंट पर बहस करो कोर्ट पर करके, क्योंकि हाँ कि इस पॉइंट पर आप बहस करो, इस पॉइंट पर हम सेफ निकलेंगे करके।
हुँ, आप ही बताते थे उनको। हुँ।
क्योंकि रीजन क्या है, मेरा एक ही मतलब एक ही मकसद था वहां पर कि मुझे इस सेल से बाहर, मैं मैं इनो, मैं इनोसेंट तो तभी हूं ना जब मैं बाहर निकलूं।
निकलना वहाँ से।
आज मैं आपके साथ भी पॉडकास्ट कर रहा हूं, है ना, आज मैं लिख रहा हूं, मैं इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि मैंने अपने आप को इनोसेंट प्रूफ किया है कि मैं इनोसेंट हूं भाई।
करेक्ट। हुँ। जी, पर कहीं न कहीं आपका एक्सपीरियंस भी तो है जो बोलता है।
एक्सपीरियंस या ट्रेनिंग कहो, वो आपको मजबूत करता है कि जेल के अंदर लगता है कि चार साल आप, मैं जेल के अंदर चार साल कमरे के अंदर भी वन ईयर निकाल सकता हूँ।
हुँ।
आप मुझे मत दो मोबाइल फोन वगैरह कुछ भी, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं सिर्फ एक सिंगल कमरे में भी एक साल निकाल लूंगा बिना बाहर आए।
आप रह लोगे। क्योंकि आपने वो लाइफ़ देखी है।
देखिए, क्योंकि मुझे जरूरत नहीं है किसी की। हमारे को क्या लगता है लाइफ के अंदर, जो आज के टाइम भी है, अगर आप आज की जनरेशन को भी देखो तो उसको लगता है कि यार नहीं मेरे पास एक नॉर्मल गाड़ी है, नहीं अब मुझे नॉर्मल गाड़ी से बीएम लेना है, बीएम से मर्सिडीज लेना है, मर्सिडीज से फरारी लेना है, फरारी से मुझे खुद का जेट लेना है।
जी।
ये सिर्फ एक सोच ही तो है।
जी।
मतलब वो सब कुछ वो उस नॉर्मल गाड़ी में भी कर सकता है, लेकिन उसके दिमाग के अंदर एक चीज आ गई कि नहीं यार मुझे यही चीज करना है करके।
फैमिली आती थी आपको मिलने के लिए वहाँ?
हाँ, मतलब कई बहुत टाइम में मैं तो बोलता था अपने फादर को कि यार मदर को लेके मत आना करके बोलना सब सही है, क्योंकि इंसान टूटता है अपनी माँ को देखकर, है ना।
हुँ।
चाहे मैं हूं या दुनिया का कोई भी ब्रेव से ब्रेव सोल्जर होगा, वो दुनिया में कभी नहीं टूटेगा, अपनी फैमिली को देख के इंसान टूटता है, है ना।
टूटे हैं आप जेल में?
थोड़ा सा लेकिन खुद को बनाए रखा तो टूटता तो है ही इंसान।
मतलब मैंने बोला कि मैं भी तो एक इंसान ही हूँ, ऐसा ट्रेनिंग एक अपनी जगह है, है ना?
एब्सोल्युटली। ट्रेनिंग आपको टफ बनाती है, बट हो तो आप इंसान।
टफ बनाते लेकिन लेकिन आपकी ट्रेनिंग आपके माँ के आगे तो नहीं चलेगी ना यार।
नहीं।
क्यों? आपकी माँ तो माँ ही रहेगी। आप दुनिया में कितने भी बड़े, दुनिया के अंदर आप इस धरती के सबसे बड़े सोल्जर बन जाओ, धर सब, सबसे बड़े पावरफुल रहो, आप एक माँ के लिए उसके बेटे ही रहोगे, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है आप दुनिया में कुछ भी हो।
हम्म।
तो ये मैंने कोशिश करी हमेशा कि इन चार साल के अंदर एक ही बारी मेरी माँ मुझसे मिलने आई। मुझे ये पता चला यार कि कल, मतलब मुझे एक दिन पहले पता चला कि यार घर वाले आएंगे करके मिलने के लिए माँ, तो चलो यार बहुत ही मतलब जिद थी माँ की, तो भाई मैं रात भर अपने आप को प्रिपेयर करता रहा, है ना, क्योंकि अब चलो एक गवर्नमेंट के लिए काम किया, कई कवर आईडीज़ में काम किया, अब माँ, अब आपको प्रूफ करना है कि यार आपकी माँ को ये ना पता चले मेरा बेटा परेशान है करके, तो ये बड़ा टफ है।
कैसे किया फिर आपने जब मामी मिलने आई थी तब?
अब लगा मतलब रात भर प्रैक्टिस किया, तो ये कोशिश किया कि यार मैं अपनी माँ के सामने ये दिखाऊं कि मैं भाई बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जेल में जो भी मुलाकात होती है वो लगभग पंद्रह मिनट बीस मिनट की होती है और लोगों को लगता है वो टाइम बहुत कम है करके, लेकिन मुझे लग रहा था कि यार जल्दी से टाइम खत्म हो और मेरी माँ जाए करके।
जाए यहाँ से।
ये है।
जी जी। Best NSG commando, intelligence agent, अब आप राइटर भी है, वेब सीरीज, फिल्मों के लिए जैसे आप लिख रहे हैं, तो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे आपने अलग-अलग काम किए, किरदार निभाए।
हम्म, हम्म।
लेकिन मुझे अब ये बताएं कि Lucky Bisht अपने आप को खुद कैसे देखते हैं? अगर Lucky Bisht की मैं बात कहूँ, अपने परिवार के लिए Lucky Bisht क्या है?
मैंने आपको जैसे बताया कि मैं एक बहुत नॉर्मल फैमिली से, बहुत ही नॉर्मल फैमिली से, मेरे मतलब मेरे गांव में आज भी आप चले जाओ, दो हज़ार चौबीस में आपको मैं बता रहा हूँ, आज भी मेरे गांव में मेरे घर तक जाने के लिए आपको दो किलोमीटर पैदल जाना पड़ेगा प्रेजेंट टाइम में।
जी। हम्म। आज भी?
आज भी, आज भी मतलब आपको लास्ट जो रोड पहुंची है वो रोड भी दो किलोमीटर दूर है हमारा घर वहाँ से।
जी।
तो एक बहुत नॉर्मल, मतलब मेरे अभी जैसे मेरे, अ, मतलब माँ को या मेरे गांव को ये पता चला कि यार कि मेरे ऊपर एक बुक लिखी है, तो उनको नॉर्मल है, बुक लिखी है, लिखी है, बहुत सीधे लोग हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता बुक लिखी है तो क्या हो गया, बुक लिखी है तो बोला बहुत सारी बुकें आई है ना, तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो उनके लिए आज भी वही है, उनको इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे वो मेरी फैमिली हो, मेरे घर वाले हों, मेरे गांव वाले हों, है ना, उनके लिए मैं वही हूँ जो उनके लिए कल था।
हम्म। जी। वैसे तो एक सीक्रेट एजेंट के लिए ना हमेशा अपनी लाइफ सीक्रेट ही रखनी होती है सुरक्षा के लिए, करेक्ट? लेकिन लोग काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है आपके बारे में जानने के लिए या एक Spy की लाइफ कैसी होती है वो जानने के लिए। तो ऐसा कोई इंसिडेंट बता सकते हैं आप जहाँ पर अम, आपने जहाँ जो जो इंसिडेंट कहीं मौजूद नहीं है या कहीं अभी तक लिखा गया नहीं है, कोई ऐसा इंसिडेंट? एक जो मैंने पढ़ा था वो मुझे याद है कहीं तो, कि आपने एक साथ एक बार में चालीस पचास लोगों को मार गिराया था। Is that true?
तो, अ, कि मतलब ऑपरेशंस होते हैं, देखो अकेला तो मैं नहीं था, मेरे साथ और भी मेरी टीम थी, है ना।
जी।
तो अगर कोई हमें नुकसान पहुंचाएगा, हम तो मतलब मैंने आपको बोला कि हमारा जो देश है या कुछ भी, हम तो अहिंसा में विश्वास रखते हैं, ठीक है, हम पहल कभी भी नहीं करते हैं, है ना, चाहे हमारा दुश्मन क्यों ना हो, हम तो हमारा दुश्मन हमारे घर पर है तो हम भी उसको बिल्कुल मेहमान की तरह रखेंगे जब तक वो हमें पहल नहीं करेगा मैम, है ना।
करेक्ट। हम्म।
अगर किसी ने हमें पहल किया तो फिर अगर हमारे को किसी ने छेड़ने की कोशिश करी, अगर तुम हमें थोड़ा सा भी छेड़ोगे तो हम तुम्हें कब्र तक पहुंचाने तक ही रुकेंगे उसके बाद, है ना।
तो फिर हम रुकेंगे नहीं। जी।
तो बहुत सारे रहे, कई बार क्या होता है, कई बार मिशंस कई बार अलग अलग कवर आईडी में रहते हैं। और एग्जाम्पल के लिए एक बारी जस्ट जैसे मैं एयरपोर्ट से बाहर निकला तो एक ने मुझे पहचान लिया कि यार हाय करके। अब मुझे यार ये लगा यार कि यार ये मुझे किस आईडी में पहचानता है, क्योंकि मैं उसको नहीं पहचान पा रहा हूँ, मेरे लिए बहुत टफ हो गया हूँ उस सिचुएशन पर कि एकदम उसने मुझे पहचाना लेकिन मुझे नहीं पता कि इससे पहले मैं इससे कभी मिला तो मैंने इसको क्या अपना नाम बताया, क्या चीज़ बताया, वो मेरे लिए बहुत टफ था, ठीक है।
हम्म, हम्म।
तो मैंने उससे हाय कोशिश बैठे बात करी और मतलब मैं चाह रहा था कि वो मेरा नाम बताए करके, ठीक है। तो बातों बातों के अंदर मैंने उससे कुछ बात करी और रैंडमली उसने मुझे मेरा नाम बताया करके, तो मुझे समझ में आ गया कि मैं इससे पहले मिला कि मैं किस कवर आईडी में मिला करके।
आप वेट कर रहे थे। हम्म। कि ये वाला ऑपरेशन था। जी।
तो एक सीक्रेट सर्विस में काम करने का फ़ायदा भी और नुकसान भी है।
हम्म।
अभी रैंडमली क्या है कि कुछ टाइम पहले मेरे पास भी एक कॉल आता है। अब जैसे ही मैंने नंबर देखा तो नंबर देखते ही मैं समझ गया यार बाहर का नंबर है करके। तो पहले मैंने उठाया नहीं फ़ोन क्योंकि बहुत सारे कॉल्स आते हैं। तो फिर दोबारा कंटिन्यू फ़ोन आया, सेम नंबर से ही दोबारा फ़ोन आया। अब मैंने फ़ोन उठा ही लिया यार, मैंने कहा चलो फ़ोन उठा ही लेता हूँ, हो सकता है कोई मेरे जानने वाला भी हो। तो सामने से एक नॉर्मल तरीके से एक आदमी की आवाज़ भी आई मुझे कि बोला भाई देख सुन, बोला हाँ। तो उसने बात करने का तरीका टोन थोड़ी चेंज थी उसकी, बोला कि तेरे बारे में सब कुछ जान गया हूँ करके, है ना, मतलब तेरे बारे में हम सब कुछ जान गए हैं करके।
जी।
तो मैंने कहा यार मैं समझ गया उसकी टोन से कि ये मतलब एक थ्रेट टाइप की बात कर रहा है करके। मैंने कहा समझा नहीं यार मैं। बोला देख तेरे बारे में हम सब कुछ जान गए हैं करके, ठीक है, और बहुत जल्दी तेरे तक पहुंच भी जाएंगे। मैं थोड़ा सोचा, अब कुछ लोग सामने बैठे थे, मतलब जिनके साथ मैं मीटिंग में बैठा था, तो मैंने कहा एक मिनट करके, कहा क्योंकि सामने वाले लोग हैं बेचारे राइटिंग के मतलब पर्पज से मुझसे बात कर रहे हैं, है ना।
करेक्ट।
तो मैं थोड़ा सा उठ के गया, तो मैंने कहा हाँ बता। तो सेम उसने रिपीट बात करी यार। मैंने कहा देख भाई, मैंने कहा ज़िंदगी में कभी मिलना मत, नहीं तो तुझे कोई नहीं जानेंगे आज के बाद।
<laughs>
तो उसके बाद उसका कभी कोई कॉल नहीं आया।
हम्म।
तो आपको थ्रेट्स बहुत मिलेंगे, जिसने करना होगा वो कर देगा, उसको थ्रेट देने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
अगर मुझे किसी से बदला लेना है या मेरा कोई एनिमी है तो मैं उसको फ़ोन करके नहीं बोलूंगा यार तू मेरा एनिमी है करके, ठीक है। जिस दिन मुझे बताना होगा मैं बता दूंगा।
जी।
तो दुनिया के अंदर हज़ारों लोग हैं ऐसे जो थ्रेट देते हैं।
जो आपको थ्रेट देंगे।
देखो मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि हर आदमी आपसे प्यार नहीं करेगा दुनिया के अंदर, है ना।
वो तो सही बात।
आप दुनिया में किसी को खुश भी नहीं रख सकते हो।
जी।
आप तो अपने परिवार में पांच लोग हैं तो पांच को नहीं खुश रख सकते, तो आप पूरी दुनिया की बात कहाँ से लोगे करके, है ना।
करेक्ट। एकदम सही कहा आपने, सही कहा।
पर ऐसा कोई ऑपरेशन मैं जिसके बारे में पूछ रही थी आपसे, एक Spy की लाइफ में जो आपने किया एक Spy के रूप में, जो कहीं दर्ज नहीं है, अगर आप शेयर करना चाहें। ये तो थ्रेट वाली बात हुई।
हम्म, मेरा एक फ्रेंड था बहुत अच्छा, हम बहुत साथ में रहे, ट्रेनिंग भी हमने साथ में करी, कई सी आई ऑप्स भी हमने साथ में ही रहा, काउंटर इंसर्जेंसी भी हम साथ में रहे।
जी, जी।
तो एक दिन क्या हुआ, उस टाइम फ़ोन ऑन नहीं थे हमारे पास, मोबाइल फ़ोन वगैरह नहीं थे। तो वो रात के टाइम कैंप को क्रॉस करके बाहर चला गया फ़ोन करने।
हम्म।
मतलब मुझे भी नहीं पता चल पाया, मैं सोया तो वो निकल गया, उसको शायद फ़ोन करना था कुछ चीज़ें। तो उसको मिलिटेंट ने उठाया और उसकी बॉडी में अट्ठारह नट बोल्ट डाले ड्रिल मशीन से छेद करके। मतलब अट्ठारह नट बोल्ट, मतलब दोनों पैरों को जोड़ा एक साथ और ड्रिल मशीन से छेद किया, फिर नट डाल के कसे, तो ऐसे उसकी पूरी बॉडी में अट्ठारह नट बोल्ट डाले।
अट्ठारह नट बोल्ट।
हम रात को ही अलार्म लग गया अर्ली, क्योंकि रात को नहीं था करके हम लोग सर्च में निकले तो नहीं मिला वो हमारे को, हमने ढूंढा उसको, सर्च में नहीं मिला।
जी, जी।
तो विद इन लगभग डेढ़ दिन के बाद उसकी बॉडी मिली और उसकी बॉडी में अट्ठारह नट बोल्ट थे, है ना। तो जब उसका चेक किया गया, डॉक्टर्स ने पीएम वगैरह चेक किया उसका पोस्टमार्टम, तो पता चला कि यार नहीं, ये जो नट बोल्ट थे ये इसको जब ये जिंदा था तब डाले थे, है ना। मतलब ऐसा नहीं कि आपने उसको मारने के बाद डाले।
जी।
तो यार चलो तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसको मारो ना यार, है ना। चलो आप, आप नहीं पसंद करते हमको, हम हमारे को हमारे देश ने भेजा या गवर्नमेंट ने भेजा है पीस कीपिंग के लिए, आपको नहीं पसंद आप शूट करो ना, आप तो इतना तो कोई एनिमल को भी नहीं करता है, है ना।
इतनी पीड़ा देकर जी।
तो बड़ा बुरा लगा मतलब ये देख के, मतलब कि समझ में नहीं आया, तो समझ में भी नहीं आया कि मतलब ये क्या हुआ करके, तो गुस्सा था।
बहुत सुन के ऐसे रोंगटे खड़े हो रहे हैं।
तो हमने बात करी ऊपर, हमारे मतलब सीनियर्स ने बात करी ऊपर, जो भी हमारे कमांडर्स थे, तो अब ऊपर का वही है इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन फलाना ये कोई, तो उसके बावजूद भी हमने कोई, हमने सिग्नल को बोला यार ठीक है आप कोई भी कॉल मत लो इस टाइप की करके।
जी, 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 जी।
हमने ऑपरेशन करा और ऑपरेशन के अंदर हमारा मतलब जिसके जितने उसकी नट बोल्ट नहीं थे उससे ज़्यादा आदमी गिराए हमने चौबीस घंटे में।
जी, दैट्स
तो आज भी लगता है वो मतलब एक लगाओ एक तेईस चौबीस साल का लड़का, हाँ सेम।
हाँ, ऐसी भी क्या नफरत की, मतलब आप
तो वो हमारे को दिखाना चाहते थे, उन्होंने हमको दिखाया कि हम किस हद तक जा सकते हैं करके।
तो क्रूरता की हद पार, मतलब हद पार है ये।
तो नहीं नहीं तो बिल्कुल हमने भी मतलब उनको चौबीस घंटे में रिएक्शन दिया ना उसका, हमने भी रिएक्शन दिया, हमने रिएक्शन दिया कि हमने कहा कि जितने तुमने नट बोल्ट डाले हैं उससे ज्यादा हमने तुम्हारे आदमी ले लिए करके।
जी, वो तो देना ही था। जी, एब्सोल्युटली। अम, जासूस होना तो काफ़ी यू नो ये कोवर्ट वाला प्रोफेशन भी है, लेकिन आप बड़े-बड़े नेता जैसे एल के आडवाणी आपने बोला, अम, आप उन आप उनके साथ भी थे एज अ सिक्योरिटी, मोदी जी के साथ भी आप सत्रह दिन तक थे for a longer period of time, correct?
हम्म। हम्म, हम्म।
तो पूरी लाइफ में हमेशा अ, ये ऐसे लोग हैं जो लाइमलाइट में रहे हैं। ऊपर से बड़े-बड़े नेताओं की सिक्योरिटी और ये कोवर्ट ऑपरेशन, ये भी अलग तरीके का काम है। तो आपके लिए कौन सा काम ज़्यादा चैलेंजिंग रहा है, पब्लिक फिगर्स को प्रोटेक्ट करने का या फिर अ, दूसरे देश में जाके अ, अपने लोगों को बचाने का ऑपरेशन?
मैं मेरे लिए ईजी जो रहा है, मेरे लिए ईजी हमेशा ऑपरेशन रहा है, बहुत ईजी है।
जी। हम्म।
ऑपरेशन करते समय मैं ही कमांडर होता हूँ, मैं ही सेल्फ डिसीजन लेता हूँ, मुझे मुझे मतलब सारी पावर मेरे पास होती है, है ना। अगर वहाँ पर नुकसान होगा तो सिर्फ मेरे को ही नुकसान होगा, तो वो मेरे लिए बहुत ईजी है कि किसी भी देश पर जाके या कहीं भी कोई सी आई ऑप्स में जाके या कोई मिलिटेंट के खिलाफ ऑपरेशन करना, वो मेरे लिए बहुत आसान है।
जी।
ये मेरे लिए बहुत टफ है। इस सिचुएशन में क्या होता है कि हमारे को एक आदमी को प्रोटेक्ट करना है, मुझे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है कि आप इन्हें इनके घर से लेके जाओगे अभी, और जो भी इनके दिन भर में जो भी प्रोग्राम है शाम को इनके घर तक छोड़ने की जिम्मेदारी है।
हम्म।
अब उसमें क्या है कि मैं जा रहा हूँ, चलो इससे पहले हमने माना कि बहुत सारी कवर्स हैं करके, मतलब चाहे इंटेलिजेंस का रिंग हो, है ना, आर एन डब्ल्यू का रिंग हो, आई बी का रिंग हो, एम आई का रिंग हो या लोकल पुलिस का रिंग हो, लेकिन सिचुएशन में क्या होता है, कोई भी जब वीआईपी या कोई भी नेता जाता है तो हर आदमी उससे मिलना चाहता है, हर आदमी उससे मिलना चाहता है और हाथ मिलाना चाहता है, हर आदमी फ्लावर देना चाहता है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। करेक्ट। जी, हाथ मिलाना चाहता है, मिलना चाहता है। जी, जी।
और उस सिचुएशन में कभी भी जो आपके साथ का जो जिसको आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं, वो कभी नहीं चाहता कि उसकी पब्लिक उससे नाराज हो, वो कहेगा आने दो करके आप।
हम्म।
और उस सिचुएशन में बहुत मुश्किल है कि मेरे को ऑर्डर से यहाँ नहीं आने देना, अब मैं क्या करूं, बात इनकी मानूं, क्योंकि एक्चुअली क्या है इस टाइम पूरा मीडिया कवरेज है, है ना।
करेक्ट।
अगर मैं डायरेक्ट, अगर मैं डायरेक्ट उनकी बात नहीं मानता तो एक प्रोटेक्ट, जिसको मैं प्रोटेक्ट कर रहा हूँ उसकी एक तरह से इंसल्ट है, है ना, वो करा।
हम्म।
तो इस सिचुएशन में बहुत मुश्किल हो जाता है कि मतलब दोनों को ही नाराज नहीं करना, मुझे पब्लिक को भी नाराज नहीं करना और अपने जो जिसको मैं प्रोटेक्ट कर रहा हूँ उसको भी नाराज नहीं करना।
जी। जो जी, जी।
तो ये सिचुएशन हैंडल करना बहुत मुश्किल है।
हम्म।
तो एक छोटा सा ऐसे इंसिडेंट, एक मैं एक नाम तो नहीं बताऊंगा, मैं उनका, मैं उनको प्रोटेक्ट कर रहा था, तो जस्ट कहीं निकलना था तो उन्होंने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया।
जी।
उस टाइम वो सीएम थी, तो उन्होंने मुझे बुलाया और बुलाने के बाद बोला कि हम अभी जहाँ जा रहे हैं तो वहाँ बहुत सारे हमारे एमपी और एमएलएज आएंगे करके।
जी। हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है मैम। तो बोली कि भैया मैं आपको बोलूँगी कि आने दो, आने दो, आप आने मत देना। तो मैंने कहा यार मैंने कहीं गलत तो नहीं सुन लिया ऐसा कुछ, तो मुझे लगा कि मैंने कुछ शायद गलत सुन लिया हो।
<laughs> जी।
तो मैंने कहा मैम नहीं नहीं, बोला हमारे लोग और मैं कहूंगी आने दो आने दो, लेकिन मेरे नज़दीक मत आने देना।
ताकि उनकी इमेज खराब ना हो।
अरे मैं पता, आप सोचो ताकि मतलब कितना मुश्किल कि जैसे ही हम प्रोग्राम में पहुंचे और प्रोग्राम में पहुंचते ही जो भी मतलब जो भी उनके एमएलए, जो भी जो भी उनके कार्यकर्ता, जो भी वो सारे के सारे आ रहे हैं, और तो हम उनको मैंने बिल्कुल ही रोक दिया उनको आने के लिए, मैंने ऑर्डर्स दे दी नहीं आने देना करके।
हम्म। जी। हाँ।
तो वो पीछे से बोल रही आने तो हमारे लोग हैं, है ना।
करेक्ट।
और तो उस सिचुएशन में हम ही बुरे, है ना,
कि सिक्योरिटी ने नहीं आने दिया, दे टुक the decision.
सिक्योरिटी ने नहीं आने दिया करके, है ना।
जी।
तो आपको tough tough सिचुएशन मतलब आपको जो हो आपको वो फेस नहीं करना है, जो दिखाई दे रहा है वो सब कुछ नहीं हो रहा है।
That that's a very tough situation बहुत ही चैलेंजिंग है ये वाला तो। जी। जी।
कभी भी मतलब आज के लोग भी अगर लोगों को लगता होगा यार सिक्योरिटी इतनी सख्त है, लेकिन एक्चुअल में देखो पब्लिक को समझना चाहिए भाई कुछ नहीं है, वो सिर्फ ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं। वो क्या सख्त होंगे यार, वो अपनी ड्यूटी करके, उनका कोई पर्सनल रिलेशन तो है नहीं ना किसी के साथ, ना आप लोगों के साथ कोई दुश्मनी है, पब्लिक के साथ हमारी कोई दुश्मनी नहीं, जिनको हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं वो हमारे कोई रिश्तेदार नहीं है।
जी।
हम सिर्फ वो ही ऑर्डर्स फॉलो कर रहे हैं जो हमको दिया है, या जिसको प्रोटेक्ट करते समय हमें लगता है कि ये सेफ, इसकी सेफ्टी के लिए है करके, क्योंकि बहुत सारे इंसिडेंट हुए हैं देश के अंदर, ठीक है। आप चाहे indira gandhi इंसिडेंट देख सकते हैं, चाहे आप राजीव गांधी इंसिडेंट देख सकते हैं, बेअंत सिंह का इंसिडेंट देख सकते हैं आप, ठीक है।
काफ़ी सारे काफ़ी
तो बहुत सारे इंसिडेंट हुए हैं मैम।
जी।
तो
आप कभी ये अगर मैं पूछूँ आपसे ये सवाल contract killing वाला, जब आप जेल से निकले, उसके बाद कभी ऐसे हुआ है कि आपको किसी बड़े नेता ने या किसी ने अप्रोच किया है फॉर contract killings?
हम्म, हम्म, बहुत सारे लोगों ने, अब मैं नेता तो क्या बोलूँगा, बहुत सारे दुनिया में लोग हैं जो अप्रोच करते ही हैं, ठीक है, ऑफर्स देते हैं, लेकिन मुझे पता है वो रास्ता क्या है करके।
हुँ। जी।
अगर लोगों को आज का जो यूथ है, अगर आपका आज का यूथ को देखो तो हर चीज़ वही फॉलो कर रहा है।
वही फ़ॉलो कर रहा है।
उनको शॉर्टकट चाहिए, उनको रातों रात लाइमलाइट चाहिए।
हुँ। हुँ।
उनको क्या देखते हैं कि वो लोग एक आदमी हंड्रेड गाड़ियों के अंदर मूव कर रहा है, है ना, सौ सौ गाड़ियां उसके पीछे चल रही है, लग्जरी गाड़ियां, पैसा, मतलब रील्स, तो उनको लगता है यार यही लाइफ है करके।
जी।
एक लड़के को लगता है कि यार मैं क्या करूं इंजीनियर बनकर, क्या करूं आईएएस बनकर, है ना, ये देखो इनकी लाइफ देखो ना, है ना, मतलब वो उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है आज का जो यूथ है।
उठा लेता हूँ बंदूक। हुँ।
एक बारी मैं जेल के अंदर था और एक हिंदुस्तान के बहुत बड़े गैंगस्टर, तो जैसे ही मैं वहां गया तो उन्होंने मुझे चाय पर बुलाया, तो मैं भी चाय पर गया उनसे मिलने के लिए, हमने चाय पी, तो मुझे लगा यार कि ये मतलब जब भी ये बाहर रहते हैं, इन इनके आगे पीछे सौ सौ गाड़ियां, है ना, सौ सौ गाड़ियां आगे पीछे, बड़े बड़े लोग इनके आगे पीछे।
हुँ।
तो मैं उनको देखा थोड़ी देर, मेरे जहन में चीज़ें आई कि ये लाइफ देखो यार, आज इनके पास एक चेयर भी नहीं है बैठने के लिए, ये ज़मीन में बैठ रहे हैं साथ में।
बैठने
तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने उनसे पूछ लिया, मैंने कहा सर कुछ बताओ तो मतलब इसके और उसके बारे में।
जी, ज़मीन आसमान का फ़र्क।
तो वो थोड़े से मुस्कुराए, है ना, तो थोड़े से मुस्कुराए, तो थोड़े से मुस्कुराने के बाद हमारी थोड़ी बातें हो चुकी थी, थोड़े घुल मिल चुके थे हल्के से।
जी। जी।
तो बोले यार कि लक्की तुझे तो पता ही है सब। तो मैंने कहा सर फिर भी। तो बोले सच बताऊं या झूठ? तो यार मैंने कहा मैं समझा नहीं सर। तो बोले देख यार भाई, सच ये है कि मेरी फट चुकी है अच्छे से, और झूठ तो ये है कि मैं आज भी बहुत बड़ा डॉन हूँ।
जी।
तो ये सबके साथ ही है। मतलब उन्होंने सच्चाई ये बताई कि मैं बहुत बुरी तरीके से परेशान हूं करके, मैं बहुत थक चुका हूं।
हुँ, हुँ। मतलब गैंगस्टर्स की लाइफ़ भी इतनी आसान नहीं होती जो लोगों को लगता है।
मैम उसने बो, लग, मैम उन्होंने बोल दिया ना कि मतलब उन्होंने क्या बोला कि सच तो यह है कि मैं मेरी फट चुकी है, मैं बहुत परेशान हूँ बुरी तरीके से, और झूठ यह है कि मैं दुनिया की नजर में बहुत बड़ा डॉन हूँ करके।
हुँ।
जी, मैं समझ गई।
तो आप किसी से भी, आप किसी भी गैंगस्टर से, दुनिया में किसी से भी उसके बारे में जानो ना, उससे पूछो तो सही, वो आपको बताएगा हकीकत। मैं उसको क्या लग रहा होगा कि यार वो चार दीवारी के कमरे में है, एक छोटे से छह बाई छह के सेल में है वो वो बहुत बड़ा डॉन है। वो लोगों को लग रहा है अरे यार वो इतना ही बड़ा डॉन होता तो भाई बाहर आ जाना यार इस छह बाई छह के कमरे से, तब तो हम माने यार कि तू बहुत बड़ा डॉन है करके।
करेक्ट। करेक्ट, पर आज वो निकल नहीं पा रहा है।
तुम खुद छह तुम खुद छह बाई छह के कमरे से नहीं निकल पा रहे हो और नए नए यूथ को, जो नए जनरेशन है उनको गलत रास्ते पर लेके जा रहे हो, है ना।
हम्म। बट ये बहुत कॉमन नहीं हो गया कि अंदर बैठे-बैठे क्रिमिनल्स पॉलिटिशियंस बनते जा रहे हैं, यूथ को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं।
बहुत लेकिन होता क्या है, इसके पीछे भी रीजन क्या है कि फॉर एग्जाम्पल एक लड़का है जो किसी छोटे से केस में अंदर जाता है, अब जेल के अंदर जैसे ही जाएगा वो तो जेल के अंदर तो यार उसको काम भी करना ही पड़ेगा, उसको झाड़ू लगाना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा।
जी।
तो जो बड़े गैंगस्टर हैं, बड़े क्रिमिनल्स हैं, देख लेते हैं इनको कि अरे लड़का है, बाईस तेईस साल का लड़का है, ठीक है, काम का लड़का है, काम आ सकता है आगे।
हम्म। काम कर रहा है। हम्म।
तो एक पुलिस वाले को बोलेंगे यार इसको लेके आ करके, उसको बुलाएंगे और पुलिस वाले को कुछ पैसे दे दिए जेल पुलिस वाले को, उस लड़के को कहेंगे आराम से बैठ के खा करके। अब उसको लगेगा यार कि यहाँ लोग झाड़ू लगा रहे हैं, चीज़ें लगा रहे हैं, ये भाई ने तो बिल्कुल पच्चीस हज़ार का जूता पहना हुआ है, ब्रांडेड कपड़े पहने हुए हैं, इसके लिए बढ़िया खाना आ रहा है करके, उसको भाई बहुत बड़ा लगना शुरू हो जाता है, है ना।
हम्म।
तो मतलब कि उसको भी आराम से बैठा दिया चीज़ें ये वो, उसके साथ उसको लगता है कि यार जेल तो कुछ भी नहीं है मेरे लिए।
तो मैं उसकी छत्र छाया में चला जाता हूँ।
पहली बार उस लड़के के अंदर से जेल का खौफ खत्म होता है, है ना, क्योंकि आज वो आया बढ़िया तरीके से वो बैठ गया, उसको जैसे बाहर का खाना मिल रहा है उसको वैसा खाना मिल गया, भाई ने उसके लिए बढ़िया कपड़े मंगवा दिए और जाते समय उसकी जेब में बीस पचास हजार रुपये भी डाल दिए।
जी। जी।
उसको लगा तो जेल तो कुछ भी नहीं है यार, मैं तो कभी भी आने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। लेकिन उसको ये समझ में नहीं आ पा रहा कि बेटा वो आज दो दिन के लिए जेल आया है, ठीक है, जिस दिन वो किसी बड़े केस में आ जाएगा ना तो भाई लोग कुछ नहीं करेंगे, वो जिंदगी भर अंदर रहेगा।
वहीं रहेगा। लकी जी ये बताइए कि रॉ में और इंटेलिजेंस यूनिट में, आईबी में काफ़ी सारे लोग you know काम करना चाहते हैं, they are very curious to know a lot about raw और आईबी के बारे में।
हम्म,
तो जैसे आईबी में तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हो जाता है, लेकिन रॉ के बारे में ना किसी को इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है।
हम्म।
तो क्या आप बता सकते हैं कि किसी इंसान को अगर रॉ ज्वाइन करना है तो वो कैसे करे? आपने कैसे ज्वाइन किया रॉ?
मैम एक्चुअली क्या है देखिए, आईबी के अंदर तो आप आपके फॉर्म्स वगैरह है तो फ्लिप करके आप आईबी को ज्वाइन कर सकते हैं।
जी।
आरएनडब्ल्यू के लिए क्या है एक्चुअली कि ज्वाइन करना तो दूर, अगर आप कभी आरएनडब्ल्यू के ऑफिस में जाओगे तो वहाँ के ऑफिस के बाहर कभी किसी के बोर्ड भी नहीं होंगे मैम।
ओके।
तो जैसे हम लोग कई ऑफिस में जाते हैं ना, ये एसएसपी का ऑफिस, ये सीओ का ऑफिस, ये मेजर का ऑफिस, तो वहाँ तो कभी आपको नेम प्लेट भी नहीं मिलेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कौन सा ऑफिस किसका है करके, ठीक है।
हम्म।
और दूसरा क्या है कि एक एग्जाम्पल के लिए कि आप हिंदुस्तान में रह रहे हैं, हिंदुस्तान में अगर किसी आदमी ने मतलब आरएसएस भी ज्वाइन किया है तो आप आरएसएस ज्वाइन करके भी इस देश के प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
हम्म।
एब्सोल्युटली।
है ना। लेकिन आप आरएसएस ज्वाइन करके आरएनडब्ल्यू के एजेंट नहीं बन सकते।
अच्छा।
आपका कोई भी किसी भी पॉलिटिकल चीजों से विंग के साथ आपका कोई कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, आपके दूर दूर का नहीं होना चाहिए।
होना ही नहीं चाहिए।
मैंने आपको बोला ना कि आप आरएसएस ज्वाइन करके देश के प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन आप आरएसएस ज्वाइन करके एक एजेंट नहीं बन सकते मैम। तो कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए।
कोई कनेक्ट नहीं होना चाहिए दूर तक।
दूसरी चीज, आपको जरूरत नहीं है, आप आरएनडब्ल्यू क्यों ज्वाइन करना चाहते हो? आप देश सेवा करना चाहते हो ना यार, आप देश सेवा करो, आरएनडब्ल्यू खुद आप तक पहुंच जाएगी, आपको जाने की जरूरत नहीं है, खुद आप तक आ जाएंगे।
हम्म। जी।
अगर सपोज करो आप यूपीएससी क्लियर करके या आप जाते हैं आरएनडब्ल्यू वगैरह डेपुटेशन जाते हैं, या आप army से एमआई के थ्रू आरएनडब्ल्यू में डेपुटेशन जाते हैं, आप एक तो क्या है कि आप यूपीएससी के थ्रू डेपुटेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एज ए अप्लाई कर सकते हैं, लेना ना लेना वो एजेंसी का काम है, ठीक है।
करेक्ट। जी, जी।
आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से, दुनिया के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से अप्लाई कर सकते हैं, लेना ना लेना उनका काम है, ठीक है।
उनका काम है। हम्म।
लेकिन क्या है कि लेकिन अगर आरएनडब्ल्यू को लगता है, एक एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, बहुत अच्छे engineer, software engineer, mind blowing, और उससे भी बड़ी चीज आप सच्चे देशभक्त हैं, आपको जरूरत नहीं, आपको खुद आरएनडब्ल्यू ले लेगी, आपको अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है, वो आप तक पहुंच जाएंगे।
जी। आपने कैसे ज्वाइन किया?
अब मेरा भी एक लंबाई है मैम, मुझे भी नहीं पता था कि मैं एजेंसी ज्वाइन कर रहा हूँ करके, मैं तो कभी एजेंसी के लिए गया भी नहीं था।
जर्नी रहा है। हम्म। जब तक आप जॉइन, जब तक आपको बुलाया गया ज्वाइनिंग के लिए वहां पर, तो आपको पता ही नहीं था।
हाँ, मुझे नहीं पता था, नहीं, नहीं मुझे नहीं पता था, मैं तो army ही ज्वाइन कर रहा था, मुझे नहीं पता था।
हम्म।
तो मैंने आपको बोला कि जो भी यूथ ज्वाइन करना चाहता है, सिर्फ वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर सकता है, और ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने के बाद ईमानदारी से काम करो। अगर आप इस देश के सबसे बड़े Spy को, अगर आपने रविंदर कौशिक सर का नाम सुना होगा, वो तो एक थिएटर एक्टर थे ना मैम।
जी।
अगर आप उनकी हिस्ट्री के ऊपर चले जाओगे, वो एक थिएटर एक्टर्स एक्टर थे, है ना।
थिएटर एक्टर। हम्म।
लेकिन उनकी आरएनडब्ल्यू को लगा कि यार सच्चे देशभक्त हैं करके, ये काम आ सकते हैं करके, और आज इंडिया के सबसे बड़े, अगर मैं बोलूं तो मेरे भी फेवरेट हैं। अगर आप दुनिया के अंदर चले जाओ, इस वर्ल्ड के अली कोहेल के ऊपर चले जाओ, मुझे नहीं लगता कि उनसे बड़ा Spy इसराइल का मुसाद का कोई होगा करके।
जी। हम्म।
वो नहीं थे, वो कंटिन्यू, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कंटिन्यू मुसाद के लिए अप्लाई किया थ्री टाइम, मुसाद ने डिनाई कर दिया। आप अप्लाई करोगे आपको डिनाई कर देंगे, आपको नहीं लेंगे। आप क्यों आना चाहते हो, खुद आपको ले लेंगे।
नहीं लेना।
लेकिन बाद में अली को तीन बारी मुसाद ने उन्हें नहीं लेने दिया, रिजेक्ट कर दिया तीन बारी।
हम्म।
लेकिन कुछ टाइम के बाद लगा कि मुसाद को भी लगा कि यार अली कोहेल को लेना चाहिए करके, देन लिया और वो दुनिया के सबसे बड़े Spy बने।
जी।
ओनली सिक्स ईयर तक उन्होंने मुसाद के लिए काम किया। तो बहुत सारे मेरे पास भी बहुत मैसेज आते हैं, बहुत ही मैसेज आते हैं, देश सेवा देश सेवा। वो कहना बहुत ईजी है देश सेवा, मतलब वर्ड्स में बहुत अच्छा लगता है कि यार देश, इससे पहले आपने क्या किया है देश सेवा के लिए।
करना मुश्किल है।
आज के टाइम में आप देखो ना, एक आदमी एक मिठाई का डब्बा देता है ना किसी गरीब को, बीस लोग उसकी फोटोज खिंचाते हैं यार। एक दर्जन केला देगा तो चौबीस लोग फोटो खिंचा रहे हैं, ये क्या है?
एब्सोल्युटली। हम्म, हम्म।
आप दिखा रहे हो।
दिखा रहे हैं। मैंने एक इंसान से पूछा था अ, जो सोशल सर्विस में है अ, कि हर बार जब आप ये काम करते हो तो why do you need someone to take your pictures कि आप किसी को पानी दे रहे हो, अब समर शुरू हो गया, आप पानी दे रहे हैं, पीछे से फोटो खींच रहे हैं, विंटर शुरू हो गया, ब्लैंकेट बांट रहे हैं, बारिश में छाता बांट रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने कहा क्यों, जब आप कर रहे हो तो ये क्यों? कहते हैं ना एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को पता नहीं चलना चाहिए।
बिल्कुल।
तो कहते हैं कि क्यों मैम आप जब बाहर पार्टी करने जाती है तो फोटो डालती है ना, तो वो भी आप दिखा ही रही है ना, तो हम बस ऐसे ही दिखा रहे हैं, ये हमारा तरीका।
हम्म। नहीं नहीं।
बट ये तो मकसद अलग है ना आपका।
मकसद दोनों का, मैं पार्टी करने जा रहा हूँ, मैं लाइफ एंजॉय करने जा रहा हूँ। मैं मैं अपने आप को, मैं किसी को मैं महान पुरुष कर रहा हूँ।
एग्जैक्टली, वो मुझे, मुझे ये समझ नहीं आता कि लोगों के दिमाग को हो क्या गया है कि डिफरेंस नहीं समझ पा रहे हैं कि है क्या।
नहीं, बिल्कुल। मतलब भाई मैं अपनी लाइफ एंजॉय कर रहा हूँ, मैं खुश हूँ, लेकिन आप वहां पर क्या दिखा रहे हैं कि आप बहुत बड़े महान हैं, आप दानवीर हैं करके, है ना।
जी। हम्म। हम्म। एब्सोल्युटली।
आपको मतलब कि दानवीर का फर्क ही, एक बार ही क्या हुआ, मैंने अपने सीनियर से पूछा, मतलब मेरे एक सीनियर, मैंने अपने सीनियर से पूछा यार कि सर दान, दा, मेरे सीनियर ने मुझसे पूछा, मतलब उल्टा मुझसे पूछा मेरे सीनियर ने कि यार दान क्या है करके क्वेश्चन पूछ लिया उन्होंने मुझसे, दान क्या है।
हम्म।
यार हमने जवाब दिया यार दान क्या है, दान हम किसी को रास्ते में अगर हमसे किसी ने कुछ मांगा तो वो दान है, मतलब मेरे हिसाब से वही दान है कि मैंने अपने बोला कि सबके यही जवाब थे जिसके भी थे कि सर रास्ते में एक गरीब सा कोई बच्चा आ गया, कोई औरत आ गई, कोई भी आया, मैंने उसको अब जो भी मेरी कैपेसिटी थी मैंने निकाल के उसको दिया। तो बोले भाई दान नहीं है भीख है करके।
करेक्ट।
बोला दान और भीख में फर्क समझो। तो बोला दान क्या है पता है, मेरी जेब में सिर्फ सौ रुपए हैं और उस सौ रुपए से मुझे दवाई लेने जाना है, जो दवाई मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट लगती है, ठीक है, उस दवाई से मैं बच सकता हूँ, मेरे पास सौ ही रुपए हैं, लेकिन अगर आप उस सौ रुपए को दे देते हो तो वो दान है। आप अपनी कमाई का यार एक दो परसेंट निकाल के दे रहे हो तो भीख है यार, आप चैरिटी कर रहे हो, दान नहीं है। दान तो मैम अगर आप हिस्ट्री देखो, अगर मैं बहुत बड़ा फैन हूँ कर्ण का, है ना, महाभारत में अगर कोई कैरेक्टर मुझे अच्छा लगा है तो मैं बहुत बड़ा कर्ण का फैन हूँ।
कर्ण, जी। कर्ण।
वो दान मैम जिसने अपना सब कुछ दे दिया, दे दिया उसने सब कुछ ही दे दिया, है ना।
कवच कुंडल वगैरह सब। जी, जी, जी।
लोग मतलब बोलते हैं आज भी मतलब अ, कि नहीं यार कर्ण तो दुर्योधन के साथ खड़ा था, अगर वो अच्छा था तो, लेकिन दोस्त, लेकिन एक्चुअली पहले हिस्ट्री पर जाओ तो सही, पहले पढ़ो तो सही कि था क्या, कि क्यों वो कर्ण के, क्यों वो मतलब दुर्योधन के साथ खड़ा था।
दोस्ती के लिए। जी, जी।
एक बार क्या होता है जब युधिष्ठिर को मतलब धृतराष्ट्र को मजबूरी में उसे युवराज बनाना पड़ता है, तो दुर्योधन नाराज हो गया था उससे बहुत चीज से, वो बहुत, तो उसने कर्ण को बुलाया और कर्ण से बोला कि, कि यार दोस्त तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो करके।
जी।
तो कर्ण बोलता है यार कि कर्ण थोड़ा सोचा, कर्ण बोलता है कि भाई तू मुझे बोल तो मैं तुझे अंगराज तुझे दे देता हूँ करके। तो दुर्योधन बोला अरे अंगराज तो मैंने तुझे गिफ्ट किया है ना, तू मुझे क्या देगा करके, ये तो मेरा दिया हुआ तुझे।
हम्म।
तो फिर कर्ण बोला कि यार मित्र तू मुझे एक बारी बोल, मैं अपनी गर्दन काट के तुझे दे दूंगा, एक इशारा कर। तो दुर्योधन बोलता बाहर आके देख, तो बहुत अरबों की सेना जो अश्विनी सेना थी बाहर खड़ी थी। दुर्योधन बोलता है मैं एक इशारा करूंगा सब लोग अपनी गर्दन काट देंगे। बोला कि कि वो मैं एक क्षत्रिय हूं और मेरे लिए जान की कोई कीमत ही नहीं है, गर्दन तो ये भी काट के देंगे और गर्दन तू भी काट के देगा, तो तू मेरा दोस्त है, ये क्या प्रूफ है करके इस चीज के लिए।
हुँ। जी।
तो कर्ण थोड़ा सा यार हो गया कि यार मैं क्या बोलूं। तो कर्ण बोला यार अब तू ही बता मैं तेरे लिए क्या कर सकता हूं करके। तो दुर्योधन उससे बोलता है कि यार अगर तू सच में मुझे देना चाहता है तो आज के बाद तू धर्म का त्याग कर दे।
हुँ।
तो बड़ा दुर्योधन को लगा यार बड़ा वो हो गया करके, क्या बोल दिया इसने कि तू धर्म का त्याग कर दे करके आज से इसी पल से।
बड़ी बात है।
तो दुर्योधन को कोई जवाब नहीं मिलता। तो दुर्योधन बोलता है यार कि, अ, कर्ण को यार मित्र मुझे मेरा जवाब मिल गया करके, है ना। वो जाने लगता है तो कर्ण उसको बोलता है कि मित्र आज से और इस क्षण से जो मेरा मित्र मुझे बोलेगा ना वही मेरा धर्म होगा, है ना।
बहुत बड़ी बात।
तो बोला कि इस क्षण के बाद जो भी तू मुझे कहेगा वो मेरे लिए धर्म होगा करके।
जी। वही मैं
तो पहले लोग हजारों बातें करते हैं लोग बात, है ना, फैक्ट पर जाओ तो सही एक बारी चीजें करके।
हुँ, हुँ। करेक्ट। जब हम Spy की बात करते हैं, आपने अभी इतना इतने सारे बड़े-बड़े स्पाइस के नाम लिए हैं। ए आप भी एक Spy रह चुके हैं। कैसे होती है एक Spy की लाइफ़? हर दिन, हर एक नया किरदार?
हर दिन एक नया किरदार, है ना, हर दिन एक नया किरदार, नकली हंसी, नकली गुस्सा, सब कुछ नकली, मतलब कुछ भी सच नहीं है, है ना।
नकली नाम।
मतलब एक Spy जब भी कभी निकलता है, अगर दो आदमी, एक किसी आदमी ने उसको दो बारी मुड़ के देख लिया ना, अब वो रात भर सोएगा ही नहीं, क्या उसने मुझे मुड़ के क्यों देखा, कहीं मुझे पहचान तो नहीं लिया, है ना।
जी।
मतलब दो बारी मुड़ने पर भी उसको अपना एरि-, उस जगह को छोड़ना पड़ेगा। मतलब कि कहना बहुत आसान है, अगर आप दुनिया के लॉ के ऊपर चले जाओ तो दुनिया का कानून क्या बोलता है, अगर दुनिया का कोई भी Spy किसी देश में पकड़ा गया तो उसको सजाए मौत है।
जहाँ वो रहता है। हुँ। हुँ।
फिर तो आपका देश भी आपकी मदद के लिए नहीं आएगा ना यहाँ पर। तो लगता बहुत आसान है, हम लोग देखते हैं पिक्चरों के अंदर तो बहुत इजी लगता है, लेकिन जो लाइफ जीतता है उसको मालूम है कि वो हर क्षण को ऐसा लगता है, मतलब अगर उसका दरवाजा भी नॉक कर दिया तो जब तक वो देखेगा नहीं दरवाजे में कौन है करके, उसको लगेगा मेरा आखिरी पल है करके।
जी।
लगता इजी है, लेकिन जब जो इंसान उसको फेस करता है ना दुनिया में, उसी को पता है।
बहुत मुश्किल। जी।
अगर आपको टॉर्चर समझ में आ गया तो रूह कांप जाएगी। अगर जब कभी किसी देश ने किसी Spy को पकड़ा है तो मारते नहीं है।
जी।
जो मैंने आपको एक छोटा सा इंसिडेंट बताया ना कि 18 नट बोल्ट डाले, उससे बुरा टॉर्चर करेंगे वो लोग।
टॉर्चर करते हैं। किस तरीके का टॉर्चर करते हैं?
मतलब आप सो, आपको क्या करेंगे, एग्जाम्पल के लिए आपका आज आएंगे, आज आपके फिंगर काट देंगे, मरने नहीं देंगे आपको, आपके एक फिंगर को उन्होंने अलग कर दिया, वो दर्द आपको एहसास कराएंगे, ठीक है। आते ही आपके हैमर से आपके दोनों ये घुटने तोड़ देंगे, आपको छोड़ देंगे, आप, आप रेंग ही जाओगे ना, आप तो चल भी नहीं पाओगे, आपके घुटने तो टूट चुके हैं ना। आपको हुक होता है, हुक, आपको हुक यहाँ टांग के ऊपर स्केच करेंगे तो आपकी, आपकी चीखें जाएंगे एक एक किलोमीटर दूर तक।
जी। ओह! No, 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 no.
दोनों हुक को यहाँ बोन में फंसाएंगे और ऊपर को उठाएंगे आपको। तो लगता बहुत आसान है,
बहुत ही तो
बहुत आप सोच मतलब सोच के ही रूह कांप जाएगी इंसान की, है ना?
जी, एब्सोल्युटली।
तो और वहाँ आपको कोई मदद के लिए भी नहीं आएगा।
हम्म।
यहाँ तो अगर आपके साथ आपके देश के अंदर एक छोटा सा भी कुछ होता है, कोई थप्पड़ मारता है, उसमें भी आप लॉ कानून दिखा देते हैं दस चीज़ें, है ना?
जी। एब्सोल्युटली।
उसको तो वो तो हर रोज मौत मांगता है।
जी, यहाँ हम अच्छे से एसी में बैठे हैं, घर में हमें पता नहीं चलता है और वहाँ
बस मतलब सोच भी नहीं सकते। जिस क्षण में हम बात कर रहे हैं, अभी भी हम बात कर रहे हैं, तो दुनिया के किसी ना किसी Spy को अभी भी टॉर्चर कर रहा होगा कोई ना कोई जगह।
जी। जी, एक बात बताइए मुझे, आपके लाइफ में जब आप जेल से रिहा हुए, 2015 से लेके 2019 के बारे में ज़्यादा कुछ सुनने हमें मिलता नहीं है। क्यों ऐसे? अ, इस बीच में बहुत सारे बड़े-बड़े मेजर ऑपरेशंस भी हुए हैं, सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है, अ, बालाकोट एयर स्ट्राइक हुआ है, नेपाल में पाकिस्तानी लेफ्टिनेंट जनरल हमीद की किडनैपिंग भी हुई। इस दौरान कहाँ थे आप?
मैं 2015 से निकलने के बाद मुझे लगा कि गवर्नमेंट के लिए काम करना चाहिए, तो 2019 से ट्वेंटी थर्ड फरवरी तक मैंने काम किया और उसके बाद रिज़ाइन दिया।
हम्म। जी। हम्म।
तो बहुत सारे वर्क करे मैम।
आप इन प्रोजेक्ट्स में इन्वॉल्व थे?
तो नहीं, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से तो मैं कह नहीं पाऊँगा, है ना?
<laughs> जी।
तो मतलब जो भी लगा गवर्नमेंट, मतलब मुझे लगा कि यार मेरे देश के लिए करना चाहिए करके, या मेरे सीनियर्स ने जो भी मुझे ऑर्डर्स दिए वो मैंने फॉलो करे और उसका रिजल्ट अच्छा ही निकला।
हम्म। जी। हम्म। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
ये है।
जब आप अ, अ, एक बात बताइए, उम, ये जो एजेंट वाली लाइफ होती है, अम, इंटेलिजेंट यूनिट में जब आप काम करते हैं, तो लोग, लोग भी जानना चाहेंगे कि किस तरह तरीके से आप लोगों को ट्रेन किया जाता है। एक आपने मुझे अभी एक Spy की लाइफ के बारे में बताया, तो जब आप लोगों की ट्रेनिंग होती है तो आपको किस तरह इतना स्ट्रांग बनाया जाता है?
देखो अलग अलग ट्रेनिंग है मैम। आपको अगर फिजिकल की ट्रेनिंग लेनी है तो फिजिकल अपनी जगह है, है ना?
जी।
आपको मेंटली स्ट्रांग करना है उसकी ट्रेनिंग अलग है। हर आपको मतलब देखो जरूर फिजिकल के साथ साथ आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड, आप कितनी जल्दी एक्शन लेते हैं, आपको सेल्फ लीडर, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो भी एक्शन लेना होगा वो आपको ही लेना होगा, ठीक है, और उसका फ़ायदा भी आप ही को मिलेगा, नुकसान भी आप ही को मिलेगा।
हम्म।
तो ट्रेनिंग तो दुनिया की सबसे मजबूत चीज़ ही है ना मैम, ट्रेनिंग से बड़ा तो कुछ भी नहीं है ना।
जी।
मतलब दुनिया के अंदर वो ट्रेनिंग ही है, चाहे वो गलत ही क्यों ना, अगर एक लड़की अपने शरीर के अंदर एक्सप्लोजिव लगा के खुद को ब्लास्ट कर देती है, वो ट्रेनिंग ही है ना उसकी। अगर मुझे अगर कोई ये बोले यार कि मुझे अपनी एक अंगुली काट के दे दो, मैं बोलूँगा कैसा पागल आदमी है यार, मैं अंगुली काट के दूंगा। लेकिन कोई इंसान मेरी बॉडी के ऊपर अगर एक्सप्लोजिव लगा के मुझे कहता है ब्लास्ट करो, मैं कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं ट्रेनिंग ही है ये।
मतलब करेक्ट।
आप इसको आप इसको चाहे टेररिज्म के ऊपर लेकर जाओ, कुछ भी लेकर जाओ, लेकिन जो उसको ट्रेन कर रहा है वो ट्रेनिंग ही है यार। चाहे उसका ब्रेन वॉश कर रहा हो, वो ब्रेन वॉश भी एक तरह का ट्रेनिंग ही है।
जी। जी।
आप ब्रेन वॉश हो रहे हो, वो आपको कर रहा है, वो उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा है। तो दुनिया के अंदर ट्रेनिंग से बड़ा कुछ भी नहीं है। अगर आप मुझे आज बोलो कि यार कि मुझे 40 किलोमीटर दौड़ना है, है ना, मुझे 40 किलोमीटर दौड़ना है लक्की, 15 दिन के बाद तुझे 40 किलोमीटर दौड़ना और वेट रहेगा 20 केजी, मैं कहूँगा हाँ दौड़ लूंगा।
हम्म।
मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि मैं दौड़ा हूँ और मुझे विश्वास है कि मैं कर लूंगा। जो ट्रेनिंग का मकसद होता है, ट्रेनिंग का मकसद क्या होता है, आपको आपकी ताकत बताना।
हम्म, जी।
बाकी ट्रेनिंग का यही है कि मुझे मेरी ताकत का एहसास दिलाना ही ट्रेनिंग बोलते हैं कि मैं क्या कर सकता हूं दुनिया के अंदर, उसको ही ट्रेनिंग है।
करेक्ट।
तो दुनिया के अंदर अगर आप कुछ भी फिजिकली मेंटली तो प्रिपेयर तो करना ही पड़ेगा।
तो फिजिकली और मेंटली आपको प्रिपेयर किया जाता है।
और Spy के अंदर देखो, जब आपको एक अलग कैरेक्टर्स में आना पड़ता है, अभी एक नए कैरेक्टर में डालने के लिए क्या है, किसी भी इंसान को जब एक दूसरे कैरेक्टर में आता है, यहाँ पर क्या आप और हम अभी बात कर रहे हैं, हम नेचुरल बात कर रहे हैं, है ना, जो भी मेरे मैं हूँ, जो नॉर्मली हम लोग बात कर रहे हैं, जो रियल लाइफ पर बात कर रहे हैं, अगर यही मुझे कहीं पर एक्ट करना होगा, अगर मैं किसी जगह पर Spy बनकर जाता हूँ, तो इस सिचुएशन में मेरे पास सिर्फ लाइफ के अंदर एक ही चीज़ है मैम, जो हम भी हम बात कर रहे हैं अभी, अभी इस सिचुएशन में क्या है कि मेरे इमोशन पहले आ जा रहे हैं, वर्ड्स बाद में निकल रहे हैं, मेरे दिमाग में इमोशन पहले आ रहे हैं, मेरा हाथ चल रहा है।
हम्म।
लेकिन जब मैं कभी एक कैरेक्टर के ऊपर जाता हूँ, वहां पर क्या होता है, मेरे पास वर्ड्स पहले होते हैं, इमोशन मुझे जनरेट करने होते हैं, ये दोनों चेंज होते हैं मेरे लिए।
जी। हम्म।
अगर मुझे पता है कि यार मैं भी एक Spy की तरह आपके पास आया हूँ, ठीक है, और मुझे आपको किसी चीज़ के लिए कन्विंस करना है, तो मुझे सब पता है दिमाग के अंदर, स्क्रिप्ट मेरे दिमाग के अंदर है, है ना, तैयारी मेरे यहाँ पर क्या है, मेरे वर्ड्स मुझे लाना पड़ रहा है, इमोशन मतलब यहाँ चेंज हो गया मेरी।
हम्म, इसकी तैयारी हो चुकी है। मैं समझ गई, जी।
तो ये रियल लाइफ में और एक Spy में सबसे बड़ा अंतर यही है।
हम्म।
रियल लाइफ में क्या होता है कि इमोशन हमारे पास पहले होते हैं, वर्ड्स हमारे पास बाद में आते हैं, ठीक है।
हम्म।
और जब हम एक Spy के कैरेक्टर में जाते हैं, हमारे पास वर्ड्स पहले होते हैं, इमोशन हमें जनरेट करने होते हैं।
हम्म। जैसे मूवीज में बताते हैं एग्जैक्टली वैसे ही है कि मेकअप करना पड़ता है और ये सब इतना कुछ बताते हैं मूवीज में स्पाइस को।
नहीं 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 ऐसा ऐसा वो नहीं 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 मैं वो इतना वो नहीं है कि आपको मेकअप ही करना पड़ेगा, चीज़ें करना पड़ेगा।
<laughs>
नहीं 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 हाँ बिल्कुल ना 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 नहीं नहीं हाँ मतलब ये है कि नहीं नहीं वो है कि नॉर्मली तरीके से आप नॉर्मली तरीके से सपोज करो, अगर आपको निकलना हो, आप हल्का सा गेटअप चेंज करके निकलोगे, वो एक नॉर्मल है।
काफी बताते हैं ना मूवीज में दैट आपको पूरा आपका गेटअप बदलना पड़ता है एज अ Spy. हम्म। जी।
क्योंकि अगर आपको उस कंट्री से बाहर निकलना है कैसे भी करके, आप कौन सा रूट यूज़ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली अगर जिस जो भी आपने टारगेट एलिमिनेट करे हैं लास्ट टाइम में, आपका गेटअप क्या था करके, आपको गेटअप चेंज करना ही पड़ेगा, है ना।
ओके।
मतलब आपको गेटअप तो थोड़ा वहां से निकलने के लिए करना पड़ेगा, लेकिन इतना भी नहीं कि जितना हम देखते हैं, लेकिन जितने में आप अपने आप को सेव कर सको, जितने में आप अपने आप को सेव कर सको।
जी। एब्सोल्युटली। हम्म। ये फिल्मों का चस्का कैसे लगा आपको? देखिए जैसे बॉम्बे में या मुंबई में मैं जैसे कहूँ कि लोगों की एड़ियाँ घिस जाती है, चप्पलें घिस जाती है, दूर दूर से आते हैं हीरो बनने के लिए या लिखने के लिए, you know to get into the industry.
हम्म।
आपके ऊपर हुसैन जैदी जैसे बड़े राइटर ने पूरी की पूरी लाइफ के ऊपर एक किताब लिख डाली।
हम्म।
मूवी भी आ रही है नेक्स्ट ईयर तक।
हाँ, नेक्स्ट ईयर तक आ रही है मैम।
हाँ, तो ये इतना बड़ा शिफ्ट,
हम्म। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं मुझे।
और आप भी काफी सारे प्रोजेक्ट्स पे यू आर राइटिंग.
हम्म, तो मुझे लगा कि यार मुझे क्या करना चाहिए करके, मुझे थोड़ा रेस्ट चाहिए था।
हम्म।
तो मैंने अपने सीनियर को बोला कि सर मुझे रेस्ट चाहिए करके, आप टू थाउजेंड नाइन एटीन लास्ट में ही स्टार्ट कर दिया था।
जी।
तो मेरे सीनियर ने मुझे बोला यार तुझे कुछ आता ही नहीं, तू क्या करेगा करके, है ना, तुझे कुछ आता ही नहीं है, सोलह साल से तू यही तो कर रहा है, अब नई चीज़ क्या करेगा, कोई कंप्यूटर तो चलाएगा नहीं, है ना, तो नया तो क्या करेगा भाई, सर्वाइव कैसे करेगा। तो मैंने कहा, तो मेरे दिमाग में आया, मैं जब जेल में था तो जेल के अंदर सरकारी टेलीविज़न लगा हुआ था, कई बार पिक्चरें बहुत देख ली थी चीज़ें, तो मुझे लगा यार कि कहानियाँ ऐसी ऐसी आनी चाहिए, तो कुछ भी नहीं है करके। उससे पहले कभी पिक्चरें देखी भी नहीं थी, जब तक एजेंसी के लिए काम करता था कभी टाइम ही नहीं मिला।
<laughs> जी। हम्म।
और जब जेल में खाली टाइम के अंदर जो सरकारी टेलीविज़न में जो पिक्चर दिखाते थे, लगता है अरे क्या पिक्चरें बनाते हैं करके, इससे अच्छा तो मैं लिख लूंगा करके, है ना।
हाँ।
तो मुझे लगा यार मुझे लिखना चाहिए करके।
और वो लिख भी रहे हैं और वो चल भी रही है।
तो जब फिर मुझे मेरे सर को मैंने कहा कि सर मैं लिखना चाहता हूँ करके, बोला यार ठीक है, कोशिश करके देख ले करके, नहीं होता तो फिर मुझे बता देना। देन तो मैंने करा, पहली बार लिखा, तो मुझे तो पहली बार ये भी नहीं पता था कि स्टोरी अलग होता है, स्क्रीन प्ले अलग होता है करके, डायलॉग अलग होते हैं, है ना। जब मैं यहाँ आया था मुझे ये सब कुछ भी नहीं पता था। धीरे धीरे जाना, तो जब भी मैंने फिर आप नरेशन दिया, जो भी मैंने सब्जेक्ट्स लिखे, जिन डायरेक्टर को भी दिया, उनको लगा अरे कोई नई चीज़ सुनी है करके हमने, तो हर जगह बहुत प्यार मिला।
हम्म।
मतलब भगवान की या ईश्वर की कृपा से जहाँ भी गया वहाँ से कभी रिजेक्ट नहीं हुआ, वहाँ पर सब्जेक्ट लॉक ही हुआ। तो मुझे लगा कि यार नहीं यार, जो मैं लिख रहा हूँ वो सही है करके, है ना, क्योंकि डिफरेंट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ नया बताने की कोशिश कर रहा हूँ करके, तो इतना मुश्किल भी नहीं हुआ।
हम्म। जी, जी, जी।
तो मुझे ये समझ में आ गया कि यार कि जो हज़ारों या लाखों लड़के मुंबई में आ रहे हैं, ये होमवर्क करके भी नहीं आ रहे हैं अपना।
जी।
अगर आप होमवर्क करके आओगे ना, आप फेल कभी नहीं होंगे।
आपकी रिसर्च अच्छी होनी चाहिए, रिसर्च तगड़ी चाहिए।
आपका हंड्रेड परसेंट आपका होमवर्क कंप्लीट होना चाहिए, तो आप रिजेक्ट कभी नहीं होंगे।
जी। करेक्ट, करेक्ट। एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूंगी आपसे जाते जाते। अम, आपकी बड़ी फैन फॉलोइंग है सोशल मीडिया पे, हर जगह बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ने के लिए भी है, वीडियोस भी है काफ़ी सारे।
हम्म। हम्म।
अ, सोशल मीडिया पे आपकी अपीयरेंस बहुत कम है, इक्की दुक्की फोटो, अ, लड़कियों, लड़कियां मतलब, अ, बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं आपको, लड़कियों का दिल धड़कता है आपके लिए, तो Lucky Bisht का दिल किसके लिए धड़कता है?
हम्म। नहीं नहीं मैम, क्योंकि बहुत सारे मैसेज आते हैं इंस्टा में।
हम्म।
अब क्या होता है कि अगर मैं एक का रिप्लाई करूंगा तो दो तीन और क्वेश्चन कर लेता हूँ। एग्जाम्पल के लिए बहुत सारे मतलब मैसेज डेली, अगर अब कई बार लगता है यार, जैसे मैं देखा इंस्टा में कि मुझे रिप्लाई करना चाहिए करके, मैं उनको एक रिप्लाई करूंगा तीन चार रिप्लाई कर देंगे, फिर उनको कहीं ये ना लगे यार कि एटीट्यूड बहुत ज़्यादा है करके ये।
जी, जी। जी।
और जब तक, क्योंकि होता क्या है रीज़न कि सपोज करो किसी ने मुझे अभी मैसेज किया, अब उसका जब तक ऊपर बहुत सारे मैसेज आ जाएंगे उसका मैसेज नीचे दब जाएगा, तो हमारे को टाइम नहीं मिल पाता उसका मैसेज का रिप्लाई करने के लिए, है ना।
हम्म। नीचे दब जाता है। हम्म, जी, जी।
तो इसका ये मतलब नहीं कि मैं उनको इग्नोर कर रहा हूँ करके, क्योंकि फॉर एग्जांपल बहुत एक दिन के अंदर आपको 5000 मैसेज आए, यार मैं 5000 को भी गुड मॉर्निंग लिखूंगा तो मेरा, मेरे पास टाइम ही नहीं होगा अगला कुछ करने के लिए, है ना।
हम्म। <laughs> जी, जी, मैं समझ गई।
और इंस्टा में कि मतलब सर लाइव आओ या पिक डालो, मैम टाइम ही नहीं है। अब मुझे लगता है कि यार मैं थोड़ा सा पहले काम कर लेता हूँ, अभी जिस काम के लिए मुंबई आया हूँ पहले, हाँ पहले मैं अच्छे से अपना काम कर लेता हूँ।
नहीं। He believes, you believe in working hard. बट फिर भी आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, क्या आपकी गर्लफ्रेंड है या कुछ ऐसा है, कोई सीन है?
नहीं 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 मैम, ऐसा है देखो, कोई भी अगर, अ, मेरी प्रोफाइल देख ले तो वैसे ही उसके हाल वो वैसे ही नहीं मिलेगा, तो पहले डर के मारे, है ना, कि मतलब बिल्कुल एक लगेगा ना यार कि किससे मिल रही हूँ, क्या है क्या चीज़ नहीं, हज़ारों सवाल तो उसके वैसे ही होंगे, है ना, तो टाइम ही नहीं मिल पाया।
<laughs> डर जाएगी। ऐसे। फिर भी आप, आप सेटल नहीं होना चाहते फ्यूचर में?
नहीं क्यों, अरे क्यों नहीं होना चाहता हर आदमी, लेकिन अभी मेरा फोकस, मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मैं लाइफ में एक बार एक ही चीज़ सोचता हूँ, है ना, हमेशा। इस टाइम मेरा एक ही है कि मुझे एक बहुत अच्छा मेकर बनना है, मेरे दिमाग में सिर्फ वही चीज़ है इस टाइम।
हम्म। जी, और वो हम देख रहे हैं होते हुए।
बस अभी देखते हैं कि
जी, यूथ के लिए एक मैसेज, क्योंकि जिस तरह आपने बोला कि यूथ को बहुत क्विकली सब कुछ चाहिए और बड़ी जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, किसी की लाइफ देख के, किसी गैंगस्टर की लाइफ देख के, गाड़ियां देख के बड़ी जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। एक कोई मैसेज अगर आप देना चाहें रियलिटी बेसिस।
देखो बिल्कुल यूथ को, आज का जो यूथ है ना बहुत समझदार है, है ना, हमसे तो बहुत ही समझदार, ठीक है।
हम्म।
तो यूथ को ये समझ में आना चाहिए कि शॉर्टकट कुछ भी नहीं है लाइफ में, शॉर्टकट कुछ भी नहीं होता। जो सक्सेस जितनी जल्दी आती है ना उतनी जल्दी गायब भी हो जाती है।
हम्म।
आप जितने भी सक्सेस लोग हुए हैं, जो रातों रात सक्सेस हुए हैं, आप उनकी हिस्ट्री जाकर देख लो 2-3 साल के अंदर वो आपको मिलेंगे भी नहीं, क्योंकि सक्सेस के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अगर आपने मेहनत से सक्सेस पाई है तो वो दुनिया में कभी ख़त्म नहीं होगी। आपके इस दुनिया से जाने के बाद भी आपकी सक्सेस को दुनिया देखेगी।
एब्सोल्युटली। एक मैं क्यूरियस हूँ पूछने के लिए, ये आप गले में हमेशा रखते हैं?
हाँ, ये एक्चुअली क्या है, ये मेरी माँ ने दिया है मुझे, इसका मतलब मुझे नहीं पता, लेकिन ये जब मैं छोटा था तब मेरी माँ ने पहना है।
जी।
तो हमेशा, जबकि यहाँ तक कि एजेंसी का भी एक रूल था कि भाई ये कुछ चीज़ें नहीं होनी चाहिए, है ना।
हम्म।
तो कभी भी जैसे कोई भी सीनियर के इंटरव्यू है तो उस पल के लिए मैं इसको खोल देता था, क्योंकि मुझे भी प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ेंगे, लेकिन हमेशा मैं अपने पास ही रखता हूँ।
जी। हमेशा आप अपने पास रखते हैं, भगवान पर भरोसा रखते हैं।
हम्म। ये, अरे मैं, मैं गॉड पर बहुत भरोसा रखता हूँ, बिल्कुल, है ना, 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 बिल्कुल।
बिल्कुल। ठीक है।
ये थैंक यू।
सो थैंक यू लकी जी, आपकी लाइफ के बारे में जानने के बाद ऐसे लगता है दैट, uh, बहुत सारी मिस्ट्री है आपको लेके जो आपने अभी भी खुलकर बताई नहीं है, but we are more curious to know. हम आपकी फु-, movies में देखेंगे आने वाली, या हम आपकी किताबों में पढ़ना चाहेंगे। अ, ऑडियंस को अगर कोई सवाल है तो वो बिल्कुल कमेंट में लिखे और हम उसका जवाब देंगे। अम, lucky Bisht के साथ हम एक और पॉडकास्ट करेंगे। Until next time stay tune with us. Follow कीजिए, लकी जी की किताबें हैं उसे ज़रूर पढ़िए। इनके काफ़ी सारे, वेब सीरीज़ आई हैं फ्लोर पे, वो भी देखिएगा। Until next time, stay tuned. Thank you.